सब्सक्राइब में कि अधिक्षा जावें न विलकूल आवे चे हैं वह जावें चे हैं स्री अने स्रीमति पिखेकोटावाला आट्स कोलेज पाटन अने भार्तिय संस्कुरूति अने इतिया शंशोधन केंद्रजवारा आयो जेड़ आजना आजे भारत की सांस्कृतिक परंपराए युगो शे ना विशय पर कोरोना ना महामारी ने ध्यानमा राखी अन्ने आपने सर्व ओनलाइन थी जोडाया ची तो मुँ दोक्टर संधीता आप सर्वेनु स्वागत करू ची शौप्रथम कार्यक्रमनी शरुआत आपने रार्थना करिये तो आवी तरश्मजानी प्रात्मा लई अने अमारा लाइब्रेरियन डोक्तर गल्लरी बेन हाथी में हूं आ मंत्रित करेश डोक्तर गल्लरी बेन हाथी नुश्कार्ण जीवन तुमने जिया है तंभालो के तूँ आशा हमें दूश्कार्ण जीवन तुमने दिया है संभालो के तूँ आशा हमें हम आपके ही पने सत कर्म की राह पर हम चले सारे जहां की भलाई करें हना किसी की मुराई करें इस दुनिया के दुखों से बिता लोगती। आशा हमें है विश्दासवा कर मुश्किल से विपाता बचा लोगे तूं इस जीवल से हमें तुम तुबारोगे तूं हर पल तुम्हारा अगर साथ है फिर हम तो डरने की क्या बात है कटिनाईयों से नहारेंगे हम तुमको हमेशा पुकारेंगे हम अपने गले से हमें भी लगा लोगे तूं आशा हमें है विश्वास वे हर मुश्किल से विधाता निका लोगे तूं हम तुम्हारा अगर शाया कही तो कही भूप है है नाम कितने कई रूत है हर शे में तुम हो समाए हुए हम सब तुम्हार बनाए हुए हम जो रूपे तभी तूं मना लोगे तूं आशा हमें है विश्वास वे हर मुश्किल से विधाता निका लोगे तूं हर मुश्किल से विधाता निका लोगे तूं हर मुश्किल से विधाता निका लोगे तूं धन्यवाद थेंक्यू दोक्तर वलरी बिन हाती सरस्मजानी प्रात्ना पची आपने जानिये छी है के प्रात्ना ए आत्मानों खोदाख छे सवार नों वातावरन प्रात्ना की पवित्र थाई छे दोक्तर वलरी बिने आजे आपने सरस्मजानी प्रात्ना संब्डावी डोक्तर वलरी बिननों खुपकु बाभार जेवो सत्तत कार्यशिल रहे छे अने HNGU यूनिवर्सिटी अने कुजुरात नी विविद यूनिवर्सिटी ना महत्वना पद दरावे छे एमपिल अने PhD ना मार्गदर्शक छे विविद संसोधन पेपरों प्रेज़न्ट करेला छे विविद संसधन पेपरों रकाशित करेला छे अने जेवो संसोधन नू कारिय सतत करता रहे छे विद्यार्थी लक्षी विविद प्रवडूतिव करे छे अने अमने खुबज प्रोचसाहित करे छे तेवा अमारी कोलेज ने अम्मे सा जीवन तर आखे छे तेवा अमारी कोलेज ना आचारिय डोक्टर ललीदभाई पटेल साहेब ने आमंत्रीत करीस के तेवो मेहमानों ताप्दिक श्वागत पर शे अने सेमीलार नो परीचरी आपसे डोक्टर एलस पटेल संस्वार्ट नमस्कार, शरज मजानी प्राथनाथी वल्लारी बेंडी, आजना 2DCA निश्चनल वेविजानी शरुवार्थरीचे, श्रियाने स्रीमती पिखेखोटावल आर्स्पोलेच पाटण, तथा बारतिय संस्कुरूतियाने इतिया संसुमंक केंड्रना सयुक्त उपोठमे, आजना 2DCA निश्चनल वेविजार्मों आप सव प्रतिबागियों और जग्णनों नौर्थ गुचाथ एज़िपेशन स्वसाइटी वचिती आधिक स्वागत करशों। दी दिवेशिया आजना निश्चनल वेविजार्मों सव प्रतम तो अमारे नौर्थ अगुचाथ एज़िपेशन स्वसाइटी डाइरेक्टर श्री डॉक्टर जियर्च पंचोली साइप कि जेवो अमारी हैं चंद्राचारी उत्तरगुजात इन्यवर्शेटी ना भुद्पुर्वा पुप कुलपती अने कुलपती पड़ी रहेला छे अने अत्यारे हाल लगपक अमारी पंदर अजार नी संखिया धराता केंपस ना एग्जीविटिव डाइरेक्टर छे आपना आजना आ वेविदार ने अन्यासिर वाद चे एन्द हुं संस्थावती थी उंपाल वार्दिक स्वागत करण छो जना आ जी दिशी निशनल वेविदार मों एलाटी से पुल थरन थान वेन चो तर्ज़क निए वक्टाओ आज अज रेक्षान मों केंणा तर्ज़क ये वेक्षान आपसे आपना निशनल वेविदानों विशेज ए कल्चलल ट्रेडिस्टन ओफ इंडिया थू दे एजिस आपने जानियाच्छे वारत बेसे विविद संस्कूरूती ने परंपरा धरावतों देश चे परेक प्रजानी पोतानी अलक संस्कूरूती चे अने समग्र विश्वनी अंदर बारत पोतानी ते संस्कूरूती जे दरोवर चे एना थी प्रख्याच्छे अने बारत नी प्रजानीय संस्कूरूती परंपराव उपर जुदाच दा तजग्नयों जुदाच दा प्रकावनू आपसे सव प्रथम आजे उग्निस्तार के सवत्वी प्रथम कल्चलर ड्राडिशन ओप आधिवासी इन गुजरात के विशर उपर डॉक्तर अरूलभै वागेला के जेवो गुजरात इनिवर्सिटी ना इतियास्विवाग ना प्रोफेसर ने अध्यक्स चे गुजरात नी आधिवासी प्रंपराओ उपर खुब मोटू संसोदने ने करेलू छे अने अब इसे उपर एवो तजग ने व्यक्षादा अपना छे डॉक्टर अरूनभै वागेलानू उँँ संस्थावतिती आर्दीक ने उंपालों स्वागत करू छो क्यार पचिन आपना व्यक्षादा छे मिस्टर डॉक्टर इस्वरदान के जेवो इंडियन रॉक आर्थ इन स्पेशल कॉंटेक्स्ट्ट्ट्टू अधोती रिजियन ओफ राजस्थान इविशाई उपर होतानों व्यक्षादा आपसे तेवो इतियास विबाग ना असिस्टन प्रॉफेसर चे सत्यवर्थी कोलेज ना इन्युवर्सिटी आप बिल्ली एमनों पनों आर्दिक स्वागत करूंच्यों आज अनु त्रिजू व्यक्षान छे भार्तिय साहित्यक परंपरा में लोग साहित्यका योगदान अमारी उत्र वि अनु आज नु तीजु व्यक्षान आपसे अनु पनों आर्दिक स्वागत करूंच्यों चारन साहिदे आ व्यमिदार गोठोवामा खुप नुटू योगदान आपेलूंच्यों एमनों आभार पन माननूच्यों आप तीकाले विस्तारेके विज्टारन व्यक्षान ओ आपना विसेन लेने थासे जमा जमर अन्याय और सेश्वन के प्रतिरोग की नारी बादी प्रथा आविसेन लेने मिश्टर मोहंदान अशिस्टन प्रोफेसर आप इस्ट्री गवर्मेंट कोलेज शेरगट व्योथप आप तीकाले मों बिजु व्यक्षान चे बारतियर संस्कूर्थी नी परंपरा लोक मेलाओ खासकरिने गुज्रात का संधर्मों समग्द गुजराद आपे जानियत छिए विवीद परदेसना लोक मेलाव माते बहु प्रक्क्याच छिए विवीद परदेसनी विवीद प्रजाव लोक मेलाव संस्कूति ना बाग दे उज्वय चे अने दरेक मिलावानी अंदर अलग लग्पकाली संस्कूत जोव अमले छे एनी उपर डॉक्तर मूती भाई देऊं के जेओ आसिस्टम प्रोबेसर एमडी ग्राम सिवा संकुल भुजात रिद्यापिट साध्राना अध्यापक छे ए मननिय प्रवचनापसे एमनुपनुपनु संस्तावत्री की आर्दिक स्वागत करूछू आते काले त्रीजू व्यक्षान छे भुजात ना अजमेरी समाज नी भार्तिय संस्कूर्थिक परंपरामा बागिदारी डॉक्तर अजमेरी महमद उसेन अब्दुलवाई के जेओ गवर्मेंट आर्चने साध्री साध्री बावला ना प्रोफेसर छे ए व्यक्षानापसे एम पराव उपर खुब मुटू नॉलेज आपन या वेविनार दराप्तात से अ समग्र वेविदानी अंदर लगभग 150 चेटला अध्यापकोने विद्यार्थिनू रिजिस्ट्रेसन थेलूँचे अने स्वाकरताय वधार एक पेपर परसिद दथवानाची आ सिवा एक क्याता आनन्थाई चे आ समग्र वेविनार करवामों अमारा एक रिसर्च स्कोलर्ज परताप्ताई वाजिया एक खुब नोटी जयामद उठावी चे जह कई पेपर अहीं आगल पसिद दथावानाचे बंचावानाचे अमने मल्या चे एनी एक e-book पन बार बढ़वानी चे एनो आएस्पन नंबर पन लेवामावे चे स्वेमिना ना अन्ते बे श्रिष्ट पीपर एक अध्यापक मथी नेक विद्यारवती मथी पसंद करवामाव से एने श्रिष्ट पेपर नो एओड आपपा माव से इस सिवाए तेना पछी आपन समाहरों योजवामाव से आरी ती ब खासकरीने प्रताप पाई ये पान खूब मेनत करी चे के सवनों संस्थावती आभार प्रमानी लावुचू अने आसा राखो छू ये खासकरीने जे प्रती भाग युट्ची जे लोकोई रेजिस्ट्रिशन कराव्या चे के तजग्यों ना व्याक्ठ्यानों पूरी देते साबले अने मने आसा छे क्या थजग्यों पासे एक्टलोबुदू नोलेच्चा विश्यानू ये गणी बद्यू माहिती आपाने प्राप्ता पसे उन्हा एक वार सवनों आभार मानी विर्मुचू धन्यावाद अधियक्स नोर्थ गुजुरात एजुकेशन सोसाइटी ना एजुकेटिव डाइरेक्टर डोक्तर जियेज पंचोली सर्चे जिवो थोडा समय पची आपनी समक्ष आवाना चे जिवो खुबज सिक्षण नी चीन्ता करेचे सततने सतत अमने प्रियर्णा आपेचे जिवो ना मार्ग दर्सन हेठड पचास्ती पन वधारे विद्ध्यार कीवो छे एपीएच्डी थाया छे एवा आजना अधियक्ष जेज पंचोली सर्च आपनी वच्चे थोडा समय पची परता आपने कारियक्रमने आगडवधारी है डोक्तर अरुन भाईव आगेला साय जे आपना आजना प्रत्थम भक्ता छे अने जेवो प्रोफेसर अने इतियास विभाग ना अधियक्ष गुजरात युनिवर्से की अमधावाद मां छे तेवो 27 वर्ष नो सैक्षनिक अने तेवो न आठ जितला पुस्तको प्रकाशित थायला छे वीस आर्टीकल्स जुदी-जुद्धी जनरल्स मां प्रकाशित थायला छे अने जेवो सो जेटला सेमिनार नी अंदर एवो ये भागली धेलो छे तेवो पी-एचडी ना मार्गदर्शक चे सततने सतत विद्य मार्गदर्शन पुरू पाड़े छे अने तेवो ने गुजरात हिस्ट्री कॉंग्रेस एंड अधर इंस्टिट्यूटन्स एवोड मेडवेलो छे एवा आज ना आपना प्रथम भक्ता जिवो नो टॉपिक छे गुजरात ना अधिवास्ति ओनी सांस्कृतिक परंपरावो तो आ विशेव पर आप सर्वे ने सर गनात करशे वेलकम सर डॉक्टर अरून वागेला साहेब ने आमंत्रीत करिश्टेवो आज नू तजगनी व्याक्ष्या नापे डॉक्टर वागेला सर वेलकम समक्साजर थासे एक्चुली आपड़े दस्वागियानू लेक्चर प्यालू अथो पंचोली साहेब थोड़ा बीजी होवाने कारने उपस्तित रही सिक्या नाथी तेथी आपड़े तदाज पांच एक मिनिट लेट थासे कांके वागेला साहेब उनिवर्सिटी आलाज मा आफ भॉनुपरवात थे प्रमाना इउनिवर्सिटी पचो आवे आज या तरद पोच्तानी साहेब आज व्याख्यान पतानु सरू करचे बले आपने पांच मिनिट राह जोई शौब OS acci e कि अधिना पाणि जयूंचे परण घृम घवारण नमगीर सत्या फैर परकार कर दो चाहिये प्रमपरा अफ करी कि यह दुआ ने वह लाख ृतु लोको और तना संदर मां एक बौज महतनी वस्कुत कि कि आपने त्याा थीवागे फ्रेश्ट मा रेथती पाहडों मारे ने पर आदिवास्यों भारत मा गणाई शिए पर गुजरात में बे अपवाद उसे एक अपवाद चे पढ़ार के सुरेंद नगर जिल्ला मा रहे शिया जैनों मन्जीरान रुत्य माटे लोको अखा भारत मा जानी ता शिए अनि बिजा शिदियों हला गुजरात मा एकज एवी क अपवाद लुत्य अनि जे बाववतों छे तेरतो अंतरवाष्टी कर साय ब्रतिष्टा प्राप्त करी चुचियों तो ए बदी जे अटला ने व लाख अधिवास्यों ने पचिछ जे एमा ती कितला क्मुख्य जे अधिवासी अने इमनी परंपराओं चे इपरंपराओं आठी है तो एमा नाच गान आव एमा चित्रो आवे इमाते हवरों आवे मेलाओं मेलाओए फेस्टिवाल सावे थे अट्रों अट्रों इतले माय कुरू थे जाएया पन आखिज बात्षे इए आपनी कल्चर अध्वात्वात्र ट्रेटिशन विशे ने एक परंपराग परमपराम नी व्याख्या के परमपराम नी जे विभाहवना चे ए आटलाम पूरू थाई जे तू न थियां अल्बत एनो आखो जे वार्षों छे आविजे मेवाद करिया परमपराम नो ट्रडिश्टनन ते एनो पण एक जवलंत वार्षों चे दाखला तरीके आधिवासियों नृत्यों चे एन अजे दान्सीस चे आजे पन आपणा माटे एक आकर्षन अने आपणा माटे एक अने एक पुस्तक लेखुँछे अने एमा एमने लेखुँछे के आधि माना आधि वासि के जंगल माँ शिकार करों हाल्ना माटे न आपणा माटे जतो तो एनने शिकार लांबासमेस सुधी नम मले एक शिकार एने एने मलेो अने पगमा जे थिरकार Ск ह weigh हम एक पगमा जे जे दिरकारति जे नृत्यों चे आट हमाटे लेखुऊ परारम है इन अने रुत्यों चाया कार मेर्णा माटे जो चै विज़ात माँ चालाएशे यह एटमें पंचमाल ना भेल नी वाद करो, डांग ना अधिवस्यो ना पीरामिद न उत्या न वाद करो, पचे आमना में वात करी परमाणै सुरन नगर न पढ़ार अधिवस्यों चे अमना मंझिरान उत्या न वाद करो, के सिधीयो ना धमान न प्रश्ट आवधी वस्तु आटेने ट्रेडिशन तो छे फ़ड़िशन नी साथे साधे बदी बाबतों पुद्पन बनी गेशी थी वद्षाइक बनी कि अवाद साची जरे आवधी वस्तु आटेने पोता ने शिद्ध न थी थती तर एक अलाकारो जेशे ये अर्थो-पाज कि अपने मोटे बागे चित्रों अटले अमुक परकार ने आखी कल्कना करता हुएएचे, पन कोईपोन एक सोसाइटी होएचे, तो इस सोसाइटी जेवू आवडे एवी डिते पोतानू आप्रकार नू जे कड़ा अने नू जे महर ओचे, अब तो करता हुएचे, अपने इस सांस्रीटिके विरास चेां, अने एग विरासत मेए एक विरासत क्चे पिःठोरा चित्र kup场. ये खासकरी ने छोटा उदेपुर्ती हालोल विस्तार ना जे राठवा आधिवासियों छे ए राठवा आधिवासियों मा आप पिठोरा नी जे कड़ा चाले शें। पिठोरा जे सामान्य कड़ा नधी रही पन एना कपड़ा पन बनेचे एने इंट्रनिस्टली रेप्यूडेड आ एक कड़ा बनी गेशियों। मारा एक मित्र शे मांसी राठवा एक पोते छोटा अबुद्ध्य पूर पासे एक मला जाकरिंगाम छे तियां रहे छे। सामान्य कड़ा कारा नेचे एपली साल लपेटी हुए एन उपर अड़ती बाईनू सर्ट पेरी हुए एन एस्तितिमा आ कड़ा ना सत्वारे। पित्थोरा कड़ानू जे एमने एमने जे अस्तखत करी इने कारने एचे लंडन सुधी मुसाफरी करी आवाची बेंगलोर हुए एके दिल्ली हुए एके मदरास हुए आपधी जिग्याए पने आज चित्र परमपरा जेशे एने रिख्लेक्त रवा माटे पोते जाई चु नवसारी वलसाड अने लांग जिल्ला मारेशें अने एमने एक पोता ना घर ना जे प्लीत हुए चे दिवालो हुए चे जे माटी नियो हुए चे बाटी मा एलोको हळदर अने लोटनी मदती जिग्या जुदा जिग्याद चित्रों बनावता ता एमाधिया वारली ने पड़ा हुए चे बीजा कोई ट्रैडिशनल कपड़ा हुए चे एमाधिया जे लाड़ी जे कड़ा छे एने पहसं ना जे सखिनों चे एने गहलू लगाए जिग्या अले आधि वासी परमपरा ने बहुज महतनों बाग चे अधिवासी जे तेहवारों परण आनो बहुज म परण परण बाग चे बदानी वात नहीं करिये पर आपने एक जेसा वाड़ा माइद बोल गवेड़ानों मेड़ों चे एने एक बात करी ए परमपरा लभव बसो वरस्ती तो मने घबर चेके बसो वरस्ती चाले से कहाँ पहला दीपन चालती हुए और का आपने तो सु करिय मोखिक बाव तो बहुँ लांबा समयती चाले से अने एजी परमपरा हो जेजे ए बले लखन माई ये पहला पन दायका हो थी और सजीव थी आ परमपरा हो चालती है अले गोड़ गदेडानों चे ने जे परमपरा चे मेड़ानी परमपरा ये बहरी इंट्रेस्टिंग या अने जाड़ थामला उपर चड़ता है रूक है अने पछी यमने सूटियो मारे लाकड़ ये अने अमाटे केवा ये ओछी थामलों चड़ती वक्ते ये युवान रूए गदेडानी जे मार खावा उपड़ तो हो थी ये गोड़ गदेडानों मिलाव केवाई शिये अने बारती पन अने विदेश माथी पन लोको आग गोड़ गदेडानों मिलो जुआ हावे चे ये उपरान साडियाना मेलाव चे रवेजी ना मेलाव चे वा तो दगलाव बंध जे मेलाव चे ए गुजरात मा चाल चे अने आपना संदर्बा इसारी वात एचे कि दिमीदी कुछा ये वा बंध भी मेलाव चे अने आपना संदर्बा जुखा माय चे भी चाल मेलाव चे आज बंध ऑचेए गालना आपने खीटी वह को मातर बंध आपना एक प्रमान चार फेल्ड चे अने आजमाने शांबड़ी रयाते के आज मूर्ण चे शांकूरत गीतिया चे प्रमाण में आउगान आयलो चे, प्लीज तमें एमा जंपलाओ आने साथे साथे एक सारू उने उत्तम जे काम चे ए गुजरात ना विध्या जगत ना चरने तमें तरो, तनके आमें पन गुजरात मा जेने इतियास बहुं नबले बिशिप्लीन चे, कानके बहुं बदु पासेरामा पेली पूनी जेवुँ चेम, अल्या सांस्कृत जी एतियास चे, एतियास संसोदकोना सपर्ष्णों इल्टजार आजे पन करिए लेवुचे, ये तेहवारोन बदाने वाचे, पन एमा अपने बहु डिटेल मा चाहूँ नथी, अवले दिवासों नाबदू छे पुरी नथी जेवने मातर नाचवा, गावा, आनन प्रमध मा पूरू थी जती बच्टिया, येनी साथे साथे एमनू अखुजी जीवन छे, साइन्टिपिक वेची चाले श्या, विजने विजने पुछूडू नथी होतू, नासावडा संसोदन करिए, नासावाडा संसो करें, तो येने विजनान के वाए, पन अहीं हां, आलोको पन एक जीवन जीवनी पद्धति मा, वो अभीगम लावता होता हो, संसोदनात पहबिंकम लावता हो, तो येने पन विजनान के वाए, आनने ये उमने दाखला दोरा संजावामा हूचू, तो में जो के, गुजरा अधिवासी निवासी परमपरा आचे, एना माटे हो, वो कि भी शा माटे आधिवासी उसा माटे जंगल मा रहेचे, तो येनुक बहुर महातमुकारण ये छिए, कि तो में जो के लेबत तेर सो ने चार माँ, बुजरात में छिलो राजा करनदेव वाखेला, येने आपने तरण घेल हो पन कही है, येना उपर तुम की तो येके नंसंकर मेहता है, एक नवल काथा आपन लगी है, येनु जे अकरमन थायू, तो ये आप अधा जे लोको हाता, ये बदा जंगलों महाँ भागी जाए, ये लोको पाहडी हो में जहता रहा, और कि तो ये वाज़ा है, येने जालोध ना आधिवास्यों ना एंथ्रोपोलोजिकल बेज उपर कि तो ये पूर्वार कर दो तो ये आधिव करण वागेला अने अलावदिन नू आकरमन थायू पचे जंगल महाँ भागया, और ये पहाडी महाँ रहा लगया, ये पहाडी महाँ रहा हो माटनू कारण सूचे, एक तो पोता नो बचाव थे शके, और बीजा नमर माँ आधिवास्यों मा एक गणी छे के ज्यां खेतर आपने जिरते सेहरों माँ के गामडा माँ जृत्व बंद घर बांदीने रहे चेरी ते आधिवास्यों नथी रहता, ये नू कारण ये छे कोई विदेशी आकरमन थाय, कोई बाहरनों आकरमन थाय, और कोई आग लागे, तो कोई मोटी आपती आवे तो बधा एक साथे आपने जो पितनु सहर समजानू साइन्स चे, आ निवासी ये परमपरा चे, एमा एक साइन्स थुपायलू चे, ये अमनी एक बचावनी एक प्रोपेश्णी प्रहूंती चे, पन साइन्स इद्धैर, तो आपने एक बहु परमपरा चेल, आवा बदा जे रिसर्च चे, ये मात्र नाचवा गावा मा ये बदाम पूरी थाई जते नथी, आपने जरा एना करता पन फोलोग बियोंड दांसिस और सिंगेंग एना पर चे, आपने विचार करो पड़ें, अवे बहुच बहुत बहुत अन मुद्धोजियमू तमने काऊचू, पजा तमने आसरे पन् कि अपने रिधा ये बदारा पन्याक्षी अपने सब्सक्राइएं, आन एकल्श पर्म परएहख enemyर्ने कैवामाटे प्रेह कु कैयों अपनी घुचरात ना आइवासियों, भहरतना आधिवासियों हां महीलाव और्न tent चन ब्दिया मानारी उब्स डॉन यहाल ना गुजरात ना अग्यार जिल्लाओं चे यह ग्यार जिल्लाओं बाकी ना बदा जिल्लाओं बिढेएं आ दिआ लcado को लेएं १ संद्रीवों जिल्लाओं चे तोने ध्रताइन बाकीजिए एंद्ड शर्खाम। अपने एक मित्र समाज स्त्री तो एम केछे के लिंग भेद मा अलेके श्त्री अने पूरुसोर्ना रेश्यों मा सतत पछडाता रहला गुजराती जे लाज आधिवासी समाज राखी रहो चे अनि एक यह नी परमपरा है अफे अटली जे उंधा परमपरा होए यह परमपरा ने अबने कि वरी दिती पछडाता रही लिवासी जे बापधन चे के मात्र फैसं साथे शंकडायलून थी जे इंसन ए टीशट ने के तमे सारा सदा कपडा पेरो एना थी कंआ अपड़ आधुनित्फ नित्ट्रों चे वह अधिन आदोनित्ता जे चें ए बे काननी वच्चे चें बगज माझे अने ए बावत्मा अधिवसी जी समाझ चें बड़ॉन ए एडवांस सुसाइटी थी पण एडवांस सुसाइटी अमी परमपरा आतिया अले एक बद्दों मारे तमाज समय आराजी करोगों। थक्रबापा उन्लोऊ सरस्विरान से अपने नदीक्यतर विर्णा कि यत्र पज्यनते नारियसूभ तत्र रमंते देवता अलेकि जहां नारियों पुझा थाईजे महिलाओनी पुझा थाईजे त्या देवों नव वास्वाईजे अन्य थक्रबापा यम कहूंचे कि आज सु तो ये गुजरातना अधिवासी होचे है, कि तिया महिलावनु जितनों सन्मान थाई है ये तिया क्या थातों नोथे पिजयात बेतरन दाखलाऊना संदर्मापू, वेज़ प्रेम लगनो थाता, वेज़ भाँ जावज शुदिनो थाता, अपने अज़ादियावी त्यां सुधिनो थाता, छोकरा ने चोकरियो ने बढ़न पॉन नोथ। तो आधिवासी समाज मा प्रेम लगनो केथी थाता? अमारा एक मित्र से एमनु नाम चे डॉक्टर बग्वांदास पटेल अने अधिवासी सहीती उपल लब पचासर जेतला पुस्तो को लख्या चियां अधिवासी परणपरना रामारान और महाभारत जे शे महाभाराट ना इमने संपाधो नोग पिराएचे एक लिला मोरिया नामनु एक सरस्मजानु ने पुस्तक लग्जूँँँछे ये बात्रा आधिवासी प्रणई गीतों वात करेश एक आधिवासी छोकलो औने छोकरी प्रेम मां पड़े छे तो पछे लोको क्योवा प्रकार्णा गीतों गाए तो एनुजी वर्णन चे अधभूत रिते आमने संक्लन करूशे संपाधिक करी यह पुस्तक स्वरूपे लिला मोरिया नमना पुस्तक मा आपको शे बद्दा यमारे खालते यह पुस्तक जोग अने यहां अमने आब दा वर्णनों करा छे कि यह जमानमा बंतर नोतु वह अधिवासी यहां अने यूती एक जंगलों मा धूर चराव माटे जये ने दगरा चरावाई उटके वाचे वाचे ट्रडिशन सब्दर दगरा दगरा अले दगरा तो यह चराव माटे जाए तो कोई भाज नोतो है अपड़े ते हमना सुधियां के उगनिशने साइंस सित्ते सुधि चोकुरों ने चोकुरी कोलेज में प्रवातना गरी शके अने वात करे तो यह जुदा जुदा अर्थो काड़वा माले अने क्या आज आज आखी बस्तूची एने बहुज सहजता थी स तो थोड़ी कांट्रोल मामा रखे हुँ जुदा अने अटका उचो पांड ए प्रेम मा पड़ी सकता था ए प्रेम लगना करी सकता था खरेती नासी पन जई सके और लगना पन करी सके और पसे अनों समाझ अरे सितारे पन खरो तो आखी जी परमपरा चे ए आ गुजरातना अधिवाशी ने ग्लोरियस परमपरा चे ए तलो उनका उचुकि नाचवा ए गावा मा अपड़े समाध्य दिमिटर तरीघी दो उचे ए तला पूरती अधिवाशी संस्कूती क्या अधिवाशी प्रभूत्यों ने परमपराउने आपने सिमित नह करी से बहन तो परोम जया यह प्रणय लगनु थोता दा इच्छा लगनेनी प्रथा आती तर अधिवासियों न पन तरण भागो विवजन करूपड़ उत्तर गुजरात न आधिवासियों एक मध्य गुजरात न आधिवासियों ले दाहोचे महिसागर्षे पंचमाल चे राज पिपड़ा और तरीजा आधिवान इच्छा न आधिवारे तो माबाप ने छोड़ीन शास्रे न थी जोगुए अने मिलकत वहाई पहिसा नी पास लगवाई पुस्का तो यह सुखरें कि ए खंधार ने लावाया है हंदार अटले आवो एक कोई खुक्रों होई चुक्रा ने के लिए खुक्री शा में मुझे लेज़ящe अने मिलकत वैवां जोडरी आधिवास्यों ंन गुजरात लिए अने ममें इचो अझ्छ्छे आधिवास्यों फोड़े गकनें वस्तावा जियं अधिवास्यों छे आधिवास्यों अ माटालती नियाँ अले यमा फड़ा गुर्दो सता के जे आवनारों जे पती हतो हो ये पती नुबव इज्जत वती नुई याने एक वधारना मजूर तरीके ए पेली छोकुरेना करमा काम करे ए प्रकानी अनिस्थिती हती हम अले पती तरीके ना जे बदा अधिकारों ये जे प्रमाणमा मलवा अनि आवा एक वे नहीं अपड़ा एक विद्वान चे अर्विन भाई चावदरी गुजरात विद्ना प्रोफेसर ये मने उनुशनी पंच्या सिमा गुजरात ना चावदरी नुमन पुस्तक लाई चुछे अनि यमा आवा घणामता दाखला हो आप्याचे के आवा जे छो जो एक छिलो मुद्धो कई यान पचे समा पनु तरफ आगलवद तो जेले पांचे वहितम आपड़े वातने पूरी करिशुरा अविद्वा ओना लग जो तम जो तो खुडाया अधिवासी समाज नी जवात मैं वात करी बीकान्नी बच्चे अधूनी वच्चे अधूनी अधूनी हाचे अमit ow Two अधूनी पुणाने दाख वातम्हें कर्ताने याव ठाग्ना अधूनी जो तरो जो और जाने जसी सम विद्वा पुनन लगनों नुजे काईदों पसार करवा मायों. विद्वा थाए पची आखो समाज भेगो थाए पिल समाज वहाई के चवद्री वहाई के गामिट अनि पेली जिस्तरी अने बच्चे उभी राखवा मावे नातनी बच्चे अने पुछो मावे कि बोल तारे यह रहूँ छे के नातरे जवूँ छे नितम जो कितले एक मुक्त अने एक एडवांस एक सोसाइटी चे के पेली स्तरी ने ओप्चन आपए के तारे यह रहूँ छे के नातरे जवूँ छे आपने ते नातरे सब्दा यह बहुत सारो नाथी पर पुनन लगन साहे तर पहुत सारू थे यह एन अमाटे पुनन लगन सब्द वापर यह तो यह अर शिश्टा जा था यह दब नातरों सब्द बराबर नातरे यह तर यह बहुत सा थे नातरे जवूँ छे आनि पेली सेश्ट्री चे बोटे बागे नातरे जवानू उल्न लगन करवानू पसंद करती ज़ू भूत वट निवाल हैं कडे बिजा आशाथ्य आपन लगन साह पर थे कर बादे कई चे परमपरा चे आदी वास योने चे तमैं आपड़े पच्छात कहीं चेंगे लेक बेकवर्डनेस चे के पिलानों जे मापड़न चे बातर कपड़ा साथे खावा प्योगा साथे के आर्थिक बावतों साथे सिमीट नथी आपके येना करता पढ़ उप पड़ी तो अनेकनी सिंख्यमा जे बाबतों छे उँ तमने गणाई शोकू पण आपड़ी पासे समय नोभावशे अने उँ तमने अप्रत्यक स्रीते मढ़ी रहोचू अलेक दाज मारी वाद केतली पोहत्ती है से एपन प्रस्ण छे पण आरेकोडिंग ठाई रहोचे प्राचिनतम प्रजाचे ये वो जंगलों ने मुख्यधाराना समात की सधियोती दूर रहाववाथी सासर व्यवस्तामा हम्में साथ जृतियक अक्षाना नागरी को बनी रहाई हैं सेकंड शिटीजन मात्रसायाजिरों कायक वड़ावे आई पच्छी के मिस्तिमा सुदार थोया बाद की दृती रहाई हैं सेकंड शिटीजन नागरी को बनी जंगल मारेता था था ले मुख्याज जीवन अत्मों बुख्यधारानी सोसाइटी ने इन शायट ये वादेवा नोटियम अब तो ये तेमनी विशिस्ट परंपरावनु सर्जन करूचियां के आपड़ा तो ये विशिस्ट परंपरावनु सर्जन थाई होतु अन ए परंपरावन लांबा गाड़ा सुधी जाड़वी राखीते वादसा जीजे के विधनान टेक्नोलोजी बहान विवा टेलिफोन ना बदू जेशे दिमें दिमें बौज मोड़ अधिवासयों मायुयां अले तो ये विश्टारो पूर्ती सिमीत रहेली अधिवासी परंपरावनु सिमीत रहेली अधिवासी परंपरावनु स्वारुः। दुनिया आपषविक बनी चि कर दूझा आपछिए बनें परस्टी नियुतारिए से जवितार करें से अधिवासे हुनियु सधीयु आपषिय कर दो दुनिया आपफिये श्वितार करें सेॹितार रहा है। लेवाने चे अपने लेवानी चे हेव बलत नाता है करता अपने लेवाने सेश करान अने संचालन करता बेन अने आप सव जे बने सांबली रयाचो ते अन्थी सांबली होचे वी आसारा कुछू अन्ने आमा थिके ग्रहन करवा जिवू लागे तो तमें ग्रहन कर जो अन्ने आ एक जे रोमान चप छित्र शे एमा तमारू उपाइट युगदान आप थेंक्यू डोक्तर अरून वागेला सर आजे सर द्वारा आपने आदिवासी संस्कृती अने परंपरा विशे नी जे वार्त चे करवा मावी डोक्तर वागेला सर नू आदिवासी जे शमुदाई छे एना पर खुब मोतु शंसोधन तार्यर अने घणा बधा विद्यार्थ आप शेत्र मा तेवोंनी राहबरी नीचे चे एकाम पराविशे शर द्वारा आपने सरस मजानी माहिती आत्वामा आवी के वेद कार्थी वेदों मा पन आदिवासी जे एना आपने उदाहरोनों जुवा मडे चे शात्ते साथे गुजरात ना जुदा-जुदा जुदा ज तेमा आदिवासी ओनी शंख्या जुवा मडे चे अने तेवों नी अंदर जेकाई विविद परमपरावो चे एनी एवी सरस मजानी वात करी के जहे आपने रुब्रु एमना दर्शन करता होई जगिया ये गया होई एवी सरस मजानु भसरनु आजुनु जे व्याख्यान सरे अपनने घंदाबधा आदिवासी टे समाज्ट ए समाज ना जुदा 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 जे लोको चे देवो खास्परी ने चित्रनी वात करी रुत्यनी वात करी मेड़ा ओनी ताउठी समुदाई नियं ए घमिके अदिवासी समुदाइने अंदर खुब त्रिवो छे एमने फ्रीडम आपवामा आवे चे एमनी पस्संदगीना लगन करवामा आवे चे तो आदिवासी समुधाई विशे नी आपने खुब सरस मजानी अने रसपद वात चे ए सर द्वारा आजे आपने ए बदी माहीती मडी चे तो पोलेज परिवार वती हवे कारियक्रम ने आगडवधारता आजना आपड़ा विजाजे वक्ता छे प्राधियापक स्त्री इस्वर्दान जिवो आसिस्टन प्रोफेसर सत्यफी पोलेज मांती दिल्ली युनिवर्सिती नी अंदर अत्यारे कार्यरत छे तेवो द्वारा विविद रीसर्च पेप पर छे ए प्रकाशित धया छे अने तेवो आजे आपने भारतिय रोक ला राजस्थान के हाडोतिक शेत्र के विशेश शंदर्भु में आ विशेई पर आजनी आपने वाट करवाना छे तो प्राधियापक स्री इस्वर्दान जर्ने आमंती तरीस वेल्कम तर आपनो अमार आजना अवेत्वार ना अवेबिनार में अंदर स्वागत छे वेल्कम तेंक यू मैं थैंक यू सो मच इस महत्पुन परिचर्चा जो स्री एन स्रीमती पीके कोट्वाल कॉलेज आर्ट्स कॉलेज पातन और इंडियन कुल्चर और हिस्ट्री रिसंटर द्वारायोजित इस महत्पुन वेबिनार में उपस्तीत समस्त विद्वन्च जणों को मेरा साधर प्रणाम और इस आयोजन समीथी को इसे सकर प्रिंसिपल डॉक्टर ललित पतेल और आयोजन समीथी के अन्य सदस्य प्रताप सिंग जी और सैसकर अन्चारन और सभी को मेरा मेरी तरफ से बहु मैं मैं पीपीटी के मादिम से बोलना चाहूंगा जैसा कि मैं गुजराती में इतना कमफर्ट नहीं हूं लेकिन मैं हिंगी और इंग्लीज दोनों में बोलने की कोशिज करूंगा सो थैंक यू सो मच आप मुझे पता दीजेगा कि मेरा स्क्रीन सेहर हो रहा है कि नहीं अब हो रहा है प्लीज स्क्रीन सेरिंग तो आपकी तरफ से एक सेटिंग में चैंज करना होगा वस्ट की तरफ से इसमें एक ऑप्शन आ रहा है कि होस्ट डिसेबल पार्टिस्पेंट स्क्रीन सेरिंग तो प्लीज आप ओन कर देंगे तो है अब ही तक इसमें और नहीं हुआ है पोगें सर ओके थैंक्यू आप अब मेरा जो अब टॉपिक एसमें बात करने जाराहा हूं की इंडियन रॉप कार्ट इन स्पेशल कॉंटेक्स ऑफार रीजन ऑफ राजस्ता हाड़ोती जो एरिया है इसके जनरल इंट्रडेक्शन की मैं बात करूं तो हाड़ोती राजस्तान का एक सदन साउथ इस्टन पास्ट है जो जिसमें हम कोटा, बुंदी, जालावाड और बारां डिस्टिक्ट इंक्लूड करते हैं और यह एंपी से टच हुआ एरिया है इसका जो लगबग 24,275 स्का एरिया है और इसका नाम हाड़ोती इसलिए है क्योंकि यहां पर जो एंसियन जा मेडिवल टाइम में हाड़ा डैनेस्टी थी, अली मेडिवल जो 12th century and 13th century में उस हाड़ा डैनेस्टी के द्वारा सासित ये क्षेतर था, इसलिए इसको हाड़ोती कहा जाता है और हाड़ा टर्म भी जो है वो एक हड़ी से टर्म आता और ये राजपूत जो वनसावली होती उसमें सासक जो वनस होता उसके नाम पर उस एरिया का नामकरन होता है ये एरिया अपने आप में बहुत फटाइल लैंड है जहां पर यहां पर रिवर्ड चंबल और यहां के सब नदिया है यहां पर बहुत सारे मिनरल्स अवेल बल हैं यहां के फॉर्स्ट यहां के पास्टश लेंड और यही जो फ्लोर अपो न और सबी रिसर्सेज़ इस एरिया बनाया रखाया और यहां पर प्रीमिटिव फिजिश्र्ट से यहां पर मानव के लिए आकर इसमें अगर हम जोग्राफिक ली इसका बैग्राउंड देखें तो यह विंदिन माउंटेन एंड अरावली के बीच का पार्ट है इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं एक है विंदिन स्कार्प लेंड सेकंड है डेकन लवा प्लेटो अगर हम इसको आगे और डिवाइड करें जोग्राफिकली तो इसका जो लेंडिसकेप है या इसको जियो मॉर्फोलजीकली इसको फाइव केटिग्री में सब्सक्राइड करें जाने हैं वह आती है सेकंड है हिल्स वित जिसमें इस्पेसली जो रिवर्स के साथ जो हिल्स है नदी हाटिया जासे हैं उनको सामिल किया सकता है थर्ड कैटेग्री है हाई स्टॉनी लेंड जो प्लेटू है जो पठारीक शेतर है साबाद चालावाड जिसमें जलोड मैदानिक शित्र है जहां नदी के आसपास का एरिया है और यह सबसे ज़दा फटाइल लेंड है और फिफ्ट केटेग्री है एंचें माउंट्स एंड प्लेंस चू थोड़ा नदियों से दूर का एरिया है इसको आप इस कंटूर मैप से भी समझ सकते हैं इ अगर आप ड्रेनेज पैटन देखें यहां पर चंबल सबसे इंपोटेंट रिवर है जो सदन साइड से जो एंपी से आती है और उपर की और नॉर्थ साइड में चलती है इसकी जो डिरेक्शन है नॉर्थ साइड है यह इंडिया में कुछ ही नदिया है जो नॉर्थ तो आगे चलकर यमुना में मिलती है इसकी बहुत सारी जो और रिवर्स हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि मांगली, मेज, पारवती, काली, सिंथ जो इंपोर्टेंट रिवर्स है तो यह फर्टाइल लेंड है यह इसका एक जेग्राफिकल बैक्राउंड है अब मैं मैं आत शर्णेंट परमपराएँ हैं उसके कॉंतेक्स में अगर हम देखें तो आर्ट्स सबसे इंपोरटेंट एक कॉंतेक्स माना जाता है संस्कृति का सबसे महत्पुन हिस्सा कला होती तो जो कला है जो उसमें भी अगर उसमें सबसे most ancient art कोई developed हुई है worldwide तो उसको हम रॉक आर्ट्स कहते हैं रॉक आर्ट्स इसली यह रॉक पेंटिंग्स जो है वो क्या है यह पर्टिकुलर्ली जो डिफ्रेंट रॉक सेल्टर्स हैं जो बहुत सारी चटानों के रॉक सेल्टर्स हैं उनकी वाल्स पे उनकी दीवारों पे उनकी चटों पे जो एंशेंट जो human beings ने जो वहाँ पर depiction किया या कुछ चित्र बनाए उसको हम रॉक आर्ट कहते हैं and this is the most ancient art developed by the human okay so इसमें basically जो उस समय के मानव ने जिसको हम आदी मानव कहते हैं primitive human beings जो prehistoric phase है जहां पर हमारे पास language literature नहीं है जहां पर हमारे पास script नहीं है लिपी नहीं है हमारे पास उस फेज में जहां पर हमें only archaeological source available है उस एज में जब human being ने किस तरीके से अपनी जो activities थी अपनी day-to-day routine है उसकी cultural activities है उसको कैसे वो रह रह रहा था उसकी information हमें यहां से मिल रही है तो उस समय कि human being ने जैसे वो फटकते वे कभी जंगल में कभी बन में जो भी इसको जगर मिली इसमें rock shelters उसके लिए favorable जगर थी तो उसमें उसने वहां पर कुछ चि दिख रहा था उसको उसने painting या उसको चित्र की रूप में बनाया उसमें उसकी thinking भी सामिल थी हो सकता इसमें कई सारे aspect हो कि यह entertainment का भी पार्ट हो कि उसमें human being है उसके लिए यही manoranjan था time pass के लिए एक तरब से free time में हो सकता अपने बच्चों के साथ खिलने के लिए भी व उसकी imagination, उसकी entertainment को हम समझ सकते हैं और यह archaeological अपने आप में important aspect है उसके कई सारे technological aspect हैं हम आगे देखेंगे सबसे important जो aspect हम देखते हैं उसमें उसके stylistic features होते हैं उसके उपर superimpositions हैं या उसकी colors हैं उस context में हम देखेंगे तो rock art में सबसे important जो aspect हैं वो है color, रंग योज ना जो वोल्ड वाइड अगर हम देखें या जो इवन हारोती के area में भी तो इसमें मुशी color भी उच हुआ है and apart from that white and rarely applied green are the frequently used color in the rock panties इसमें red सबसे जादा है जो आप जानते हैं कि red color एक खनीच से ये बना होता है ये mineral से इसको इसका एक hematide type का stone आता है इसमें iron oxide होता है उसको मिल इसमें water के साथ उसको एक pest बना दिया जाता है उससे इसकी painting की जाती जिसमें brush का भी यूज होता है second important aspect है वो है petroglypse and engraving so color के अलावा और क्या होता है कि petroglypse so petroglypse सबसे starting जो development वह था petroglypse इसमें किता होता है कि जो rocks हैं जो mountains हैं उसकी चटान की कुछ ऊपर की surface को हटा कर उसमें से कुछ stone निकाल कर वहाँ पर जो engraving करते हैं उसको petroglypse करते हैं जिसमें जैसे कुछ जो वहां पर panting करते हैं तो उसके उपर imposition होता है मतलब जो पहले कुछ बना है उसके उपाद उसके उपर फिर से बना देना okay and fourth important aspect is patina और patination जिसमें patina actually natural process है जिसमें वहां की जो rocks हैं उसके उपर कुछ मिटी वगरा जमी होती है वहां पर अगर बारीस हो जाती है तो मिटी सी एक layer बन जाती है उसको patina कहते हैं तो यह अगर हम जब rock pentings की study करते हैं यह important कुछ technical aspect है फिर हम आते हैं कि यह rock penting का जो study है इसका जो research है वो कैसे कब से start होता है एक्चुली rock pentings यह जो rock art है यह अपने आप में new development है अगर history या किसी भी context में देखे हैं इसमें इवन वल्डवाइट 90th century में यह study start होती है worldwide and Indian context में यह 20th century में यह 20th century में यह 20th satabdi में start हो रही इस्पेसली बीसवी satabdi के की second half में जो after 1950s यह after independence यह study mostly start होती है जिसमें V.S. वाकनकर का नाम I think हम सबने सुना होगा जो सबसे बड़ा रोल है जिन्होंने घीम बेटका को भी discovered किया था तो V.S. वाकनकर यसोधर मतपाल इन्यूमियर डिएच गॉर्डन गिरिराज कुमार एसके पांडे रॉबर्ट बैडनारेकन जीसी त्यागियन एट्सेटरा बहुत सारे इसमें और भी नाम है जिन्होंने इस रॉक आर्ट को अपने आपको पब्लिस करवाया उन् 1957 में V.S. वाकनकर ने भीमबेट का जो सबसे प्रमिनेंट साइट है रॉक आर्ट या रॉक पैंटिंग का उन्होंने इसको डिस्कवर्ड किया और वहां से आगे चलकर बहुत सारे और रसेर्च हुए जिसमें Archaeological Survey of India ASI या IGNCA और बहुत सारे स्कॉलेट से उनका भी इसमे रोल रहा है देन अगर हम साउथ एस्ट राजस्तान या हरोती की बात करें तो उसमें भी वाकनकर साब और गिर्यराज कुमार, जील बादाम, बैडनारिक साब और वियेच सोनावने, मुरारीलाग सर्मा या RK पंचोली, J.D. त्रिपाथी, JN.C. वास्ताव इन सभी स्कॉ अगर हम देखें, उनको अगर हम साइट्स माने रॉक साइट्स में, सबसे ज्यादा जो रॉक साइट्स हैं वो बूंदी में हैं जिसमें गरड़ा, भीमलत, नालदा, पालका, नचला और यह सब बहुत सारे साइट्स हैं जहां पर इस तरीके की रॉक पैंटिंग्स मिल रह इसका डिस्ट्रीपूशन अगर कल्चर वाइज भी करें कि इसमें उनको प्री स्टॉरिक हैं कि उपर पैलोलिठीक हैं या मैसोलिठीक हैं या क्लचर कि हैं वह भी हम इसमें डेख सकते हैं अगर हम उसका इचांट से देखें तो आल्मोस्स 50% साइट से वो बुंदी में है एंड रेस्ट अप दी जो रिमेनिंग साइट से वो पोटा चालावार एंड बारा में आप देख सकते हैं सो बुंदी अपने आप में सबसे इंपोर्टेंट यहां पर हैं जहां सबसे जाधा सायट से और माना जाता है कि सबसे लॉंगेस्ट एक वाहं की सिरीज मांटेव जहां पर आस्ट्रेलिया के बास सबसे ज्यादा साइट हैं यहां पर देखने को मिल रहे हैं रोग of their social, cultural, religious and economic life. Actually, the human being, which is the beginning of Manav's starting, which is the beginning of his knowledge, his Sanskrit, or the religion, or whatever aspect we can see from this culture. And we can understand that these rock paintings depict the continuity of human evolution. Manav's development is in which way he was going to be a one-manus in which way he had, in which way he has developed cultural development, in which way he has many aspects, religion, culture, and Sanskrit, which we can see from this rock art. And here he is the daily life, we know that the pre-historic phase, the paleolithic and mesolithic phase, there is hunting and gathering, hunting, which is the most important, the most subsistence pattern is there, AGB of its base. So, there are hunting scenes, daily life, which are the activities of human figurines, or some dancing posters, or some flora and phona, which are also there. We have seen a book built here. So, this is almost from 40,000 years ago, we can see the whole rock paintings of rock Then, theme and subject matter. So, what is rock art or rock paintings? The cell chitra kalam mostly depiction of flora and phona, which are the plant motives, and this is important to us, because we can understand the environment as well as the ancient time, that we have talked about the environment, like we have talked about pollen study, or we talk about the same time, तो इनसान का परियावरण के साथ क्या रिष्टा है वो हम कहीं कहीं यहां से भी देख सकते हैं कि फोना को भी किस तरीके से दिखा रहे हैं और इसके साथ-साथ जो animal figurines है जितने भी animal figure है पस्वों के जो चित्रे हैं और hunting scenes जो हैं और किस तरीके से उसकी टेक्निक्स क्या है, कैसे सिकार कर रहे हैं, वो सब चित्र भी यहां पर हम देख सकते हैं, और इस्पिसलि इसमें कई टाइप के शेप्ट जैसे एस सेप्ट एंड स्टिक सेप्ट हुमन फिग्राइन से हो हम आगे देखेंगे, so depiction of different activities like dancing, hunting and fruit and honey collection scenes या जो इसमें female women participations, यह सब हम उसमें देख सकते हैं, apart from that, there are many other scenes like holding any weapon, equipped with bow and arrows and other scenes also so यह भी अपने आप में, यह कई जगे ऐसे scene, ऐसे pictures भी हैं, जो depiction of bot figure was found in the rock shelters of Nalda in Bundi so इस तरीके की अलग-अलग चित्र हम देखेंगे कि जिसमें भीमलत एक important site हैं, जहांपर जो hunting scenes में net का यूजवा, net and trap जो किस तरीके से जाल में फसा कर वहां पर जो animal है उसको वहां पर पकड़ा चा रहा है, या फिर उसके कई सारे groups के साथ हैं, या उसमें बैल-गाड़ी भी दिखाई गई हैं, बहुत सारे animals हैं, उनके भी चित्र वहां पर देखने को मिल रहे हैं इस तरीके से स्ट्रेजी बना के उस पसू को पकड़ रहे हैं यह अपने आप में बहुत इंपोटेंट है, यह इस तरीके के रॉक सेल्टर्स हैं, जहां पर मैंने भी काफी रिसर्च किया कई साइट से हैं, उसमें कई सारे देपिक्शन हैं, इनिशिली जो देपिक्शन है वो अनिमल फिग्राइंस है, आप इसको देख रहे हूंगे कि यह रैड कलर, रैड ओकर कलर का बनाया हुआ है, यह बुल है, जो बुंदी या कोटा की पैंटिक्स में, कॉमनली आपको, सबसे ज़्यादा जो पिक्चर है, वो इसका देखने को मिल रहा है, इसमें आप मारने की कोसिस करें हैं, यहां पर कई सारे जो लोग हैं, इसमें मैन हैं, वोमन भी हैं और चिल्डर्न भी हैं, सबसे manifestations में इंपोड़ेंट पहते हैं कि यह अने एक आप में डैवल्मेंट है, आप आप देख सकते हैं कि पुछ फूण ूर इसमें मैन ओ व्यम बहुन भी है तो उस ताइम में जो पासान एज हैं पासान काल में भी वहां पर लोग जो है फैमिली इक सिस्टम है वो और ग्रूप फंटिंग में आप देख सकते हैं इसके साथ साथ बहुत अन्य भी ऐसे चित्र हैं जिसमें फीमलत के भी चित्र हैं जिसमें हंटिंग है ग्रूप हंटिंग है डांसिंग के सीन है या उसके बाद आते हैं हुमन फिग्राइं कि यहा फर आप देख सकते हैं यह human figure है एंड ह्ट्यूमन फिगर जो स्त॥ांटिंग जो अपर पहले लिथे चेस इंट वन च्थे को इसके इसक इन यह जीएं अट्टिंग में जादाल हम देखते हैं कि जो जो वो डीजेट नें जो वो यहांसे हम लेंक कर सकते हų जाइए पूजा का भी आस्पेक्ट रहा होगा, यह एक और है नाल्दा में जहां पर इस तरीके से बुल हैं, जिसके आप देख सकते हैं, इसके सींगों की आखती, बड़े भी हैं, गोल घुमावदार आप इसमें सींग देख सकते हैं, एसे बहुत सारे जो चित्रे जिसको जोमेट्रिक ली या इंटिकेट डिजाइन्स में बनाएगे हैं, जिसमें उसको हो सकता एक सिंबोलिक उसका एक रिलेवन्स भी हो, ठीक है, और इसके साथ साथ कई और भी चित्रे आप देख सकते हैं, यहां पर जो ब्लैक कलर में भी कु हैं, यहां फिर से आप हंटी इन सीम देख सकते हैं, एरो के साथ हैं जिसमें किसी अनिमल को मारने की कोशिज की जा रही है, तो ऐसे बहुत सारे चित्रे हैं, जिसमें फिर से यह एक अनिमल फिगराईन ने बोले हैं, यहां पर हुमन जो फिग्राईन दिखाया है, यह बिस को स्क्वेर सेप्ट में है इस इस पिक्चर फ्रॉम गरड़ा एंड इस वेरी रियर पिक्चर एक्चुली यह बर्ड राइडर हुमन आप देख सकते हैं कि कोई बर्ड है पक्षी है बड़ा पक्षी जिसके ऊपर मानव को बैठा हुआ दिखाया गए यह वर्ल्ड की पैंटि पक्षी और यह लगता है इंडियन अनिमल नहीं लगता है बलकि यह कोई आउटसाइडर जैसे आज भी गरड़ा वाले एरिया में जो प्रवासी पक्षी आते हैं बहार से उस तरीक हो सकता है कि उससमें कोई प्रवासी पक्षी रहा हो उसको उन्होंने डेपिक्ट किया हो इस इस वेरी इंपोर्टन पिक्षर यह आप ग्रेजुवल डेवलपमेंट देख सकते हैं यहां पर जो पिक्चर है वह प्लांट के साथ में हैं मेंस यह स्टाटिंग और यह नियोलिथिक चलकोलिथिक वेन मतलब कि आप जो हूमन एंड एनिमल का या प्लांट के साथ एक जो है उसके साथ उसका फैमिलियर होने की स्टेज है जहां पर वो अपने अनिमल को कहते हैं ना खूंटे से बांध कर दिखा रहा है बाड़े के पास में या प्लांट के साथ में दिखाने की कोसिस कर रहा है और यहां पर आप यह इनिशियल फेस के हुमन फिग्राइन हैं जो सेक्शुली एक्टिविटीज में इंगेजड दिखाई देते हैं इस तरीके के भी काफी पिक्चर्स हैं वो दिखाई देते हैं जिसमें इस तरीकी का डिपिक्शन्स भी हैं जो उनकी डे जो लाइफ है उसको भी दिखाता है यह भी उसी तरीके के जो है सेक्शुल एक पर घोडे पे सवार है मानव और इसके साथ-साथ अप यहां देख सकते हैं चैरियट भी कहीं दिखाई देराह है यहां ख्वर्स के साथ और वैपन्स में भी अब जो आप ऑडिय रियो एंड जो साथ-साथ-स वार्ण्स मत अंथी दिखाई दे रहे ए उसके हाथ रहे तलवा यहां हम उससे लिंक कर सकते हैं इस तरीके की पैंटिंग्स को एंड यह जो पिक्चर है यह एक रॉयल प्रोशेशन जो होता है एक तरब से जूलूस निकाला जा रहा है मंदब इक पुरा जिसमें बहुत सारे लोग हैं जिसमें भीड हैं और बहुत सारे अनिमल्स हैं एलिफ यहां एक इंपोरेंट पिक्चर देख सकते हैं एक एनिमल हैं जिसके वाम में जिसके गर्ब में कुछ जो काफ या जो उसका बच्चा है उसको भी दिखाया गड़ा इस तरीके के जो डिपिक्शन है यह अपने आपने एक एडवांस उसकी जो एक टक्निक या उसको जो सबसे एक पवित्र चिन है उसको भी यहां पर स्वास्तिक भी देखने को मिल रहे हैं यह historic period के बाद का पिक्चर दिखाई देता है तो इससे भी हम religious sense है वो भी यहां हम देख सकते हैं इसके अलावा बहुत सारे और भी जो रॉक पेंटिंग्स हैं जो यह pictures है वो different geometric intricate designs या जो different others जो activities हैं उसको भी दिखाते हैं तो इस तरीके के जो pictures हैं यह प्रूब कर रहे हैं कि हाड़ोती एरिया में किस तरीके से वहां पर जो रॉक पेंटिंग्स के प्रूम उसकी history को उसकी starting को actually pre-historic period, early historic and historic period को समझ सकते हैं geographically उसका हम distributions भी देख सकते हैं कि कहां कहां उसका उनसे areas में वो hills में है या वो plateau area में है या वो कहीं पे जो alluvial plane area में है उसका भी हम ratio इस graph से देख सकते हैं and mostly जो initial pictures है वो उन areas में जहां water availability बहुत कम है so इससे हम यह भी समझ सकते हैं कि जो starting में early historic page में human के लिए वहां पर मानव के लिए water का available होना अंडर्ग्राउंड water की availability का इतना importance नहीं था क्योंकि आसपास जो भी river या जो भी है वहां पर वो दूर भी जाके रह सकता है बड़ जब agriculture आती है जब क्रिशी और खेटी जब से start हो नदियों के पास बचना उसके लिए ज्यादा important होता है अब हम डिसकस करेंगे कि यह जो रॉक हार्ट है इसकी period इसका जो time या इसको हम कैसे देखें कि इसकी style क्या है इसकी जो time उसको हम कैसे काल करम का निरधारन किस तरीके से करें तो इसमें वाकांपर और अन्या सारे विद्वान है नोंने बात दिये इसमें जो first period जो माना जा इसका time period आप 8,000 to 20,500 BC वान सकते हैं इसमें initial जो six styles है जिसमें pre-figurative और non-iconic type के कई सारे और figurative और iconic pictures भी लेखने को मिलते हैं सेकंड फेज है वो नियोलिथिक और चलकोलिथिक फेज है जहां से iron age तक वो चलता है जो almost 2500-300 BC थर्ड फेज है वो early historic and historic period है जिसमें almost 300-800 CE का जो time period माना जाता है and later जो two phases है fourth and fifth है वो बात की phases है medieval and modern time तक के development को देख सकते हैं so initial style है उसको अगर हम discuss कराएं तो यहां पर जो initial style है वो naturalistic style मानी जाती है जिसमें जो upper paleolithic cultures हैं जहां पर जो upper paleolithic periods के जितने भी depictions हैं उसमें mostly lining है वहां पर geometrically designs है और इसमें जितने भी ज्यादातर जो animals हैं जिसमें even बड़े animals भी है जिसमें हाथी भी है या जिसे हिरन थैंसे या जो भी बैल है इस तरीके की आकरतिया बनाए गई गई है तो यह realistic जागा है जो naturalistic design में आपको देखने को मिलेगी सेकिंड है वो stylized styles जो design है इसमें आकरती में देखें तो mesolithic period से यह देखने को मिलते हैं या एक्सरे designs है वो हमें mesolithic period से देखने को मिल रहे हैं जैसा कि हमने pictures में भी देखा जिसमें हाथ में आपने देखा कि arrow है बान है धनूस है इस तरीके से जो pictures हैं वो mesolithic period के माने जाते हैं थर्ड इंपोर्टेंट डिजाइन पॉज schematic and decorative design यह लेट mesolithic से चल्कोलिथिक period में आपको देख सकते हैं जहां पर animals को groups में दिखाया गया है वहां उनको human figurines उसमें देखाई देते हैं और साथ-साथ इसी टाइम जो human के group dancing के scenes भी है group singing type activities भी दिखाई गई है और इसी टाइम जो family के figurines भी देखने हैं मलब एक परिवार जो system है उसको भी इसमें man, women and children उनको भी साथ में दिखाया गया है इसके साथ-साथ कई और भी जो animals हैं जो हिंसक प्रवर्ती के होते हैं सेर हैं चीता है भालू है इस तरीके के animals का भी इसी time-made definitions है और यह mostly geometric and net type की designs है उसमें बनाया गया है and fourth important जो style है वो है conventionalized style जिसमें हम नियोलिथिक से चलकोलिथिक से आगे की phase में देखते हैं अब जो है human figurines बड़े नहीं बलकि अब जो realist जो जैसा है उसके proportionate में जैसे हमारा जो बॉड़ी का structure उसी proportionate में picture बनाने की courses दी गई ठीक है यह ज्यादा advanced stage हम देख सकते हैं इस यहां पर भी geometric जो लाइन से वह यूज की गई है और यहां पर जो hunting animals है उसमें काफ डेवलेप्मेंट में देखने को मिलते हैं और यह हम समझते भी है कि चालकोलिथिक पास पास का time period है जब agriculture भी start हो चुकी है and final and last जो सबसे important style है वो है electric style जब हमने देखा कि जब horse riding है या elephant riding है script इस तरीके के बहुत सारे depictions है और इसी time हम जानते कि script भी आ जाती है जो early historic period में सो अम देखते हैं कि maurya's and kushana's period के जिते भी है यहां पर हमें चाहे वो कोई सी भी ब्रामी script हो संख लिपी हो या जो लिपी का या जो है कुछ चाहे वो बले pictographic हो या कुछ words या letters जो भी numbers है वो भी कहीं कहीं देखने को मिलते हैं और यहां से हमें white type के जो panting से हैं वो भी देखते हैं साथ ही साथ जो अब जो weapons है उसमें भी changes देखने को मिल रहा है कि अब धनूश बान के साथ साथ तलवार भी है और भी कई सारे जो depictions देखने को मिल रहे हैं तो यहां तक हमने दिखा कि किस तरीके से एक changes आ रहा और different phases में यहां पर हमें बहुत सारी जो script के साथ साथ warriors को भी दिखाया गया है उसके साथ उसके हाथ में ढाल है तलवार है और यह सब जो depictions है वो प्रूव कर रहा है कि आप एक लिटर्चर भी है उस अवस्ता में हम एंटर कर चुके हैं तो यह अपने आप में रॉक पैंटिक्स दिखाती है इसके अलावा कई सारे देसोगर मत्वाल के अगोडिंग कई सारे सकते हैं इसको चरण करें सकते हैं इसमें सबसे। इंकषिये सगेश्च प्री आप्रिम सकते हैं त्सक्तिक पस्सक्राइब कर दो Rat Ettère क्रां। प्रिएस्टारिध क्रद्वन हो जादा तर शो ढभी है वो मैंहां प्राइब ज्रम हरे नहां तो उ में सेमैट्रइक पैंट के ताइप के जो human figurines हैं चाहँ पर और भी बहुत सारे जो animals हैं जिसमें हम चाहे deer हो बुल हो tiger हो या इस तरीके के बहुत सारे animals को भी उसके साथ दिखाने की कोसिस की गया थर्ड पेज में देखते हैं कि जादा realistic picture दिखाई देते हैं तो इसी तरीके से अगर हम वहां पर अंकरन दिखाई देता है तो इस तरीके से यहां पर हम और संक्रमन काल में क्या देखने कि वहां से मानव और पसू के साथ परीचे होने का जैसा मैं एक पिक्चर में बताया था कि वहां पर प्लांट्स की साथ में है एक पसू को खुंटे से बांदा हुआ दिखाया गया है और यह अपने आप में मानव और पसू के साथ का परीचे होने की अवस्ता जो पाल्टू पनाने की प्रिकरिया है उसको भी हम यहां पर देख सकते हैं तो यह एफिक्शन और फिर आगे हम हम आगर इस्तोरिकूर equity में देखें तो जैसा कि मैंने पलाएं कि वहां पर और वार्श राय्डिण भी वहां पर राजक की जूलू स्टैपके भी है वहां पर वार्यार्व हैं वहां पर वार टाइप के activity तीचिए ऑन पर अपने पह में इंपोटेंट हो जाती है तो इस चित्रों की चुन नेचर प्रकृति को देखें या उसकी थीम या स्टाइल इन सब को देखें तो यहां पर अमारे लिए यह सब इंपोर्टेंट अस्पेक्ट हैं जहां पर हम देख सकते हैं कि किस तरीके से वहां पर अघर अर्कियोलोजिकली हम इस रॉक पैंटिंस को वहां पर डिस्कस होते मैं देख सकते हैं यहां पर इसके साथ साथ हर्पेलूजिकली हम देखें कि हाड़ोती एरिया में, बात करें हम कि कि सत्रेके से हाड़ोती एरिया में रॉक पैंटिंस का जो development ठाव वो starting की phase से लेकर क early historic and historic period तक अपने आप में importance एक continuity दिखाता है history में हम जानते हैं कि changes and continuity is very very important aspect जहां पर हम देख सकते हैं कि उसके साथ-साथ किस तरीके से यहां पर एक continuity का phase दिखाई देता है so thank you so much मैं इस तरीके से अपने वाणी को विराम देना चाहूंगा कि यह जो rock art and rock paintings हैं यह अपने आप में किसी भी art या architecture की development के context में देखें या cultural context में देखें उसमें एक continuity का phase है जैसे हम बाद में आजंता एलोरा की rock paintings या जो cave art देखें या उसके बाद में जैसे modern time में भी कई सारे जो आदिवासी या जो tribal areas है आप उनके घरों में जाकर देखेंगे बाहर की और उनकी जो कच्छी दिवारे हैं उस पर भी इसी तरीके की कहीं कहीं paintings हैं वो दिखाई देती है तो यह अपना पर cultural evolution है संस्कृति का विकास है जहां हम upper paleolithic से लेकर के धीरे धीरे आगे भी हम देख सकते हैं इससे हम human history का जो एक important archeological एक important source के रूप में हम उसको देख सकते हैं उनकी जो जानकारी है उनकी जो informations है वो हम इस basis पे discuss कर सकते हैं तो इस context में हाडोती की जो आर्ट है रॉक paintings हैं वो व्ल्ड में सबसे important मानी जाती है जिस पे काफी research भी चल रहा है और उसको हम उसी context में देखने की पोसिस करते हैं So thank you so much समस्त आयोजन कमीटी को मेरी तरब से हार्दीक आबार प्रिंसिपल साहब ललित पतेल और आयोजन समिती काने सभी से आप सभी का बहुत बद आबार आपने मुका दिया और किसी को कुछ पूछना हो सवाल के लिए आप साधर आंचे Thank you Hello कुईने प्रस्नाचे को कुछी सखेचे Okay Thank you sir प्राध्यngaकौकस्री इस्वर्दान चरत वार आजे आपने हाड़ोटीक डायनेस्टिक छे्ए यसाणा विशेनी माहिती आपनामाध आवी जेनी अंदर रोप, पेंटी विशेनी सार चे इना द्वारड़े वात कर वार्टिक के आदी मानों द्वारा जे चित्रो दोर्वामा आवता था अने एनी अंदर आपने घणी बजी ए समय नी परमपरावो छे संस्कृती छे एनों ख्याल आवे छे एनी अंदर खास्तरीने विविद्ध प्रकार ना पसुओ छे पसुओ ना पेंटिंज होआ मडे छे जुदी ज प्रकार ना बुख्षो विशे ना पेंटिंग पन जोवा मडे छे एसी वाई एना जुदा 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 विभाव प्रमाणे सरे आपने खुबज उन्डान खुबग माहीती आपी अने सरे आब आबाबत उपर घणुदू रिसर्च क कारियक्रम ने आगड़ वधारता आपड़ा आजना प्रीजा वक्ता प्राधियाप्रक्ष्री सेश परन चारण साहेद ने आमंत्रीत करीश जेवो दस वर्ष केंद्रिय विद्यालाई मा लेक्चरर तरीके कारिय करेल चे जेवो ये अने तेवो हाल आसिस्टन प्रोफेसर त परीके गवर्मेंट आठ्स कोलेज वाव बना सकाठानी अंदर परज बजाने छे तो वहूं कोलेज परिवार वती एमने आमंत्रीत करीश अने त्रेवो आपने भार्तिय शाहित्तिक परमपरा में लोग शाहित्य का योगदार एवा वीशय पर माहितगार करसे तो वेलकम स अपल माहित्य कर साथ बना समार में परमस मत्स परमपरा में हुआ है। हाँ जी, हालो, अजी, आवाज ही है क्या, नहीं है, हलो, अजी, आवाज आ रही है क्या है, एक सब्सक्राइब, हलो, अजी, मैम आवाज आरी है क्या जी, आवाज आरएखें, क्या, अजी, आरिफिया है, आरिफलेजिकिया, एक सब्सक्राइब, हाँ, thank you, मैम, एक से कि अ झाने? लुट झाने? लुट बदो झाने? झाने? झाना झाने? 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 कर दो कर दो आज जो अपना ये विशे है इस सेमिनार के अंदर जो मुझे टोपिक दिया गया है कि भारतिय साहित्य के परंपरा में लोग साहित्य का योगता इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस्पेसिली ये गुजला तो राजस्तान के पंटेक्स में है जहां पर लोग साहित्य का, लोग वानी में और लोग रजनाओं के अंदर जो बाते बताई गई है और वो हमारे लिए कितनी ज़्यादा महत्कून है, कितनी ज़्यादा भावपरद होती है उसके बारे मैं आपको बताता हूँ और आज की युग में जिस तरी की जो परिस्तियाद चल रही है जैसे आज हम देखते हैं कि इतनी महामारियों के बीच में कुछ ऐसे भी समयाना चाहिए जिसके अंदर लोग अपने आपको सांध, स्थीर और चित पूर्वक खाम कर सके ऐसा माहूल बने तो इसलिए भी अपने को लोग साहिती की बहुत ज़रूरत परती है इस बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरा जो ये विशे है भारती साहिती में लोग साहिती का योगदान मैं बताना चाहता हूँ कि बुद्धी के साथ स्टेप होते है बुद्धी, सुबुधी, मेगा, सुमेगा, परग्या, प्रतिभरा और रितमप्रा साथ स्टेप में से जो मानव के पास है, जो मनुश्य के पास है जो सिर्फ बुद्धी है और बुद्धी के बाद जो भी स्टेप है वो सारे मनुश्य के पास है और सात्मा इस्टिव जो रित्वुद्धी है वो देवताओं के पास भी नहीं होती है वो जो त्री मूर्तियपन जिसे कह सकते है ब्रह्मा विश्णु महेश एशा आप लोग साहिति में बताया रहा है कि उनके पास वो बुद्धी होती है रित्वुद्धी और उनसे भी उपर बुद्धी होती है वो बुद्धी होती है अगर भावों से कुछ समझा जाता है भावों से कुछ लिखा जाता है वो बुद्धी सभी बुद्धी के सभी चरणों में से सबसे स्रिष्ट होती है मैं आपको बहुत सारे ऐसे चंड, बहुत सारे ऐसे प्रसंग, बहुत सारे गीत, बहुत सारे कवीता है जिनके माधिन से बताता हूँ कि किस तरीके से भाव गुध्धी जो है वो स्रिष्ट गुध्धी होती है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जब संस्रिप का इस दुनिया की अंदर जब मोल बाला था या उससी पहले जब अपन देखते है कि ताचीन भारत के समय में जहां पर लोग साहितिय जहां पहली पहली बार इस्टार्ट होता है, ऐसा सबसे पहला एक्जामपल अपन को मिलता है, दस्वी सदी के अंदर, दस्वी सदी के अंदर गुनाध्य ने एक व्रहत कथा नाम का ग्रंध मिर्ट जो है, उसके अंदर पहली बार लोग वानी का पाथ, लोग साहितिय का पाथ पताय गया था, और उसी के उपर टीका लिखी थी, कश्मीर के महानकवी, शोमदेवभ ने कथा सरीथ साजर के अनादर 1963 से लेकर 182 की वित्स मेया उस समय कस्मीर के राजा अननत थे और उनकी महाराणी जो थी जिनका नाम सूर्यमती था उनके मनो विनोध के लिए उनके मनोरंजन के लिए कवी शोम देव ने कफा सारित सागत की रचना की थी, जो एक्चुली संस्क्रेट में था, लेकिन ये गुनाध्ये का ब्रहत कथा मंजरी की, ब्रहत कथा ग्रंत का एक पार्ट था, और पहली बार यहां से लोग साहिती की शुरू आती थी है, राजस्तान में बहुत सारी एक कोटेसम चलती है, कि डीपे वारो देश, ज्यारो, साहित, उजरो, उस देश का जो प्रच्चिदी होती, उस देश की कीर्थी जो होती है, वो तभी बढ़ती है, जब उस देश के लोगों का, उस देश के रहने वाले लोगों का, साहित के जो है, वो कितना पकासवान हो, कि समय और करती सबिस्टम समय डॉक्त इना बहुत पड़ियास कारवे है उन्होंने बिहार और यूपी के अंदर इसके सली लोग साहिते पर वहाँ की भासा के अंदर बहुत आधिन किया है उन्होंने बता है कि लोग मनूश्य समाज का वह वरगे जो अभी जात के संस्का अभीजय का और पंडिते की जेतना अहंका से सुन गे हुए और जो एक परंपरा के प्रवा हमें जीवित रहता है तो ये जो लोग साहिती है इसके अलग-अलग स्टेप है अलग-अलग तरीके हैं मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर किस-किस तरीके से लोग साहिती के बारे में जो अलग-अलग स्टेप है उसमें कहां-कहां पर किस-किस तरीके का साहित्य लिखा गया। जन-जीवन की सभी प्रतार की भावना है। बिना किशी क्रत्रिम का में समय रहती है। यदि कहीं भी समूची संस्कृति का अध्यान जो है करना हो तो वहां के लोग साहित्य का अध्यान करना विसस उल्लेखित रहेगा। इसलिए जरूरी है कि हम जिस भीक्षत्र के अंदर जाये, जहां पे भी रहे, वहां के लोग साहित्य को जानने पर ही हमें वहांकी असली संस्रती का पता चलता है, उनकी साहित्य के रचनाओं से भी कहीं ज्यादा उन्नत ब Serve that JERRY अपने गुजरात में पदम्सरी कवी दूला भागी काग थाई गया से। अपने अभी जो पहले वक्ता थे इश्वदान, इनका गाउं है पादरेश। अपने गे लिकलिम 1515 में उनका जलिवा था जन्रम इस्तिनी राजिस्थान है लेकिन करम भुमी उनकी घुजरात यहां से वो गिरिनार आते हैं पिर जाम रावल के दऱौर में रहते हैं और वहां आकर उन्होंने जाम रावल के दरबार में रह करिकर제 लोग साहिती की रचन उन्होंने दो ग्रंथ लिखे थे जो जड़ जाहे ग्रंथ है हरी रश और देवियान इसमें छोटी-छोटी बातों के बारे में इतना उन्होंने लोकवानी के अंदर लौक सहिती के अंदर लिखा है आप समझी एउसको कि आज बहुत जदर जरूर है देवियान ग्रंथ के अंदर जो लिखते हैं, वो इस वनस्पती जगत को प्रक्तरती को पुद्रत को हर जगह सुखार करती हुए उसको मा का दर्जा में, जो आज बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आज की जो परिष्टिय आपन देखते हैं, उसके अंदर आपन देख करने से खोड़े इच की चाहिए, जैसा कि डॉक्तर वागेला साब में पहले आदिवासी जन्जात की लोगों के बारे में बताया थे किस तरीके से वो प्रकर्ती कूज़क होते हैं, किस तरीके से वो खुद्रत के साथ समाहित होते हैं, तो उसके अंदर देवियान ग्रंथ में पुद्रत की प्रतिक अंस को, प्रकर्ती के प्रतिक अंस को उसमें मा का दर्जा देते हुए कबी इश्डास जी लिखते हैं, कि हेमा तू कहां-कहां नहीं, तू हर जगे हैं शुदाजी माहात्मा लेखते हैं कि देवी वंबर्य ढूंगर्य वर्ठ वने के लेवी दमबड़ लींबड़े धन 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 देवी जभूरे चाचरे चबचबkay देवी अंबर अंप्रिक्षी औलांबे देवी निर्जरत तर्वरे नगे मतलब हर अंस के अंदर उन्होंने जो इशुर्दास जी ने प्रकृति को साथ में जोड़ती है और हर प्रकृति के पते एक अंस में मातर सवरूत को माना है वो इसलिए मानना है कि उससे प्रकृति का सरंग्सा हो साथ तो पर देखते हैं कि लोग साहिति की जो रचनाए है उसके अंदर सिर्फ मनूरंजन ही नहीं व्यग्या निक्ता है भासा की उसमें उसक्रिष्ट का पर है भाव की पृढ़न का है सन्स्कृति का समाघं है साहितिक का समाघं है तो प्रकृति के अंदर हमारे सामने के महत्मूल तरीके से सामने आठेए इस्तुरदाजी महात्मा इसी देवियान गरंट के अंदर नदियों के बारे में बताए है और नदियों के किस तरीकी से वो मा के रूप का दर्जा देते ही भी मानते है आज गर अपन देखें नमामी गंगे प्रोजेक्ट चल रहा है नमामी मा नर्मदा चल रहा है हर एक नदि को अपन बहुत ज़्यदा सरंक्षन करनी की कोशिश करते है फिर भी अपन देखते हैं कि इतने सारे महतकून जो प्रस्न जो है वो रह जाते है लेकिन अगर इसको सामानी जनता के साथ जोड दिया जाए लोग संस्क्रती के साथ लोग जोड दिया जाए लोग वाने के साथ जोड दिया जाए लोग साहिती के साथ जोड दिया जाए और जब जनता की सहवागिता बढ़ेगी तभी सरकार की हर एक योजना सक्षिस होगी जन्ट साभागिता के बगए से वी तरीके की योजना को प्रियान्फ करना मुहद्ट के है तो विए इस वर इश्वदासी नदियों को मा का रूप मॉआंते हैं कि देवी नीर देख्या अर्गो अपोगना से आत्मा नंद हिया हुला से देवी देवता सस्तव तूमा निवासे देवी सेवते सेव सारू कुभासे देवी नाम थागिरती नाम गंगा देवी गंड़ती गोगरा राम गंगा देवी शष्टी जमना सरी सिदा देवी तुवे तो ये सब नदियों के रूप में बता है। पुद्रत को लोग वाने के मादिल से, लोग साहित्य के मादिल से उसका सरंगसन करने के लिए उसको देवी का दर्जा, उसको उस आदर्स का दर्जा दिया जाता है जहां पर उसका सरंगसन हो से। बात सरफ यहीं तक की नहीं होती है, आप देखिए, मैं आपको एक एग्जम्पल और बताता हूँ, कि किस तरीके से लोग साहित्य के अंदर अपने संस्क्रती को, अपने समाज को, अपने आने वाले पीडियो के लिए अनेक तरीके से आदर्स उदान दे सकते हैं, जो आज के समय में बहुत ज़्यादा ज़रूर है, सिर्फ धौतिक वादी यूग, सिर्फ किताबी ज्यान, सिर्फ विग्यानिक शिक्षा दे, यही ज़रूर है जब लोगों में मुल्यों का समाविस नहीं होगा, लोगों में नेतिकता नहीं आईगी, लोगों के अंदर अपने संस्क अपने परंपराओं के और गरव नहीं होगा, तब तक वो आगे नहीं बख सकते हैं। समारू का आजन किया था, जिस उसकारण उसमें जितनी भार्व के देशी रजवारे थे, जो भी राजा थे, वो सभी वहाँ पर उपस्कित हुए थे, उसमें सभी राजाओं को जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, उनको अलग अलग तरीके के अवार्ड देकर उनको सम्मानित किया जा रहा था, मेवार के महाराना फते सिंग भी उसमें, और मेवार के महाराना फते सिंग को इश्कार ऑफ इंडिया, ग्रांड इंडिया की पुरसकार से नवाजा जगा नेद वाला था, महाराना फते सिंग जी मेवार में उदेपूर से रवाना होते हैं, और जब उनके जो कवी थे केशरी शिंग बारत उनको पता चलता है कि मेवाड के महाराना जो है वो आज अंग्रेजों के सामने हाथ प्रिला गड़े एक फुरुषकार को ग्रहन करने जाए तो बपा रावल से लेकर चलिया रही परंपरा को आज जो महाराना फटेस ने वो उनके अनुसार धूमिल करने जाए तो उन्होंने एक मेवारी भासा कह सकते हो या राजेसलों ही वासा कह सकते हो इसके इंदर तेरा भूही लिखते है जिसको राजेस्तान के अंदर चेताअ नीर चुंगट्या नाम से बहुखता प्रुछरे उन्दुहों के • जब वो तो ऐ अपने फुल बोरव, संस्कृति, नेवार और हिंदुत्म की वहचारधारा के इतना उनका प्रभाव हो जाता है उन दोहों के माध्यन से कि वो लोग वाने के अंदर, लोग सहीती के अंदर लिखी हुए दोहों को पढ़ करके जो उस समय अंग्रे जोत्वदारा सबसे बड़ा इनाम, सबसे बड़ा तमगा, सबसे बड़ा पुरुस्कार उनको दिया जा रहा था उसको ठुकरा करके वो लॉड करजन के दरबार में सामिलित नहीं होते है मैं दोहों बताता हूँ उसमें कुछ आपको मतलब जिन महाराना और जिन मेवार के रानाओं अपने मुल्यों से, अपने विचारधारा से, अपने खाओं से हिंदू, हिंदुस्तान और धरती के अंदर एक नए उधारन पेस किये थे, आज उन सभी उधारनों को भते सिंग, आप एक पुरस्कार की इवज में ठुकरा रहे हूँ मेवार का कोई महाराना, मेवार का कोई व्यक्ति दिली के किले के अंदर अभी तक नहीं गया लेकिन पते सिंग, आज आप उस किले के अंदर जाओगे, तब आपको कैसा लगेगा दिली के लाल किले के उपर उन्होंने लिखा था के श्रीशिंग भारत ने कि देखे अंजस दी, अपनी अंजस कहते हैं आँझों पर अपनी आँखों से देखकर दिली का लाल किला है, वो अंदर ही अंदर खुस होगा देखे अंजस दीह, वोलकेली, मनी, मना, दंबी, गड़, दिल्ली, सिस, नमता, शिश्वग यह शिशोदिया तेरा जब सिस छुका करके तू उस किली के अंदर प्रवेश करेगा तब तेरे उस सिर नमते हुए, जुकते हुए शिश को देखकर सिर को देखकर दिल्ली का लाल किला भी अंदर यंदर वो सिर आए, तो ये ठीक बाते नहीं है फिर जब उन्होंने फते सिंग जी ने ये दोहे पढ़े और पढ़ने के बाद वो उस प्रोग्राम के अंदर, लौड करजन का जो प्रोग्राम का उसके अंदर वो नहीं जाते है आज भी आप कभी जाओ, त्रीमूर्थी लैन पर जो इंजिन म्यूजियम बना गुआ है, वहाँ पर ये 1903 के दर्बार की बहुत बड़ी पैंटिंग लगी है और उसके अंदर, सबसे बीच के अंदर जो सीट है, वो महराना मेवार पते सिंग जी किये, और वो उसके अंदर नहीं जाओ वो सीट खाली है, आज भी उस पिक्चर के अंदर देखो भी तो भी उसमें आली बताई गी फिर केसरी सिंग बारे उनके बारे में लिखा था, ओरंग जेब का समय, बीका निर महराना राय सिंग जी को ओरंग जेब का समय, बीका निर महराना राय सिंग जी को ओरंग जेब वहां से, जो है, अपने सेना के साथ लगने के लिए, एक छोटा सा ज़ा, एक छोटा सा पेड रागिस्तान के अंदर होता है, राजस्तान के जो तार डेजर्ट का पार्ट है, हाँ पर एक चोटा सा पेर होता है जिसके फोग उकाहँ था, उसकी कोई पतीया नहीं होता ही, वो इक जाड़ी की रूप में होता है, और उस फोग को देख करके वहाँ पर काबूनने, वहाँ पर देखके राइसिंग उसे लिपट कर दोने लगता, क्योंकि उनको फोग जो है, वो अपने देश की याद दिला रहा है, अपने भीका नेर की याद दिला रहा है, और फिर वो उसको देखकर कहते है, कि तु परदेसी रूपडो, आ मिडल रो जो बोपर औरन जो पोफियो तो घठे सुगाई हो तो ऐसी लोग साहिती के बाते हमारे इतियास के अंदर बहुत ज़्यादा हो प्रेरना परदान करती है तो इसका जो लोग साहिती का जो महतन है अपन देखते हैं ये तो लोग साहिती के पहली मर्यादा हुई इसकी दूस्री मर्यादा ये है कि इसकी रचना वे जट्टी का नहीं बल कि पूरे समाज का समावेट लोगणा होता है कोई पी समाज का कोई भी वर्ग का जट्टी लोग साइटी के अंदर अपनी बाते रख सकते हैं चाहे वो कव्यों की भासा हो, सामान ये जल की भासा हो, सामान ये जक्तियों की भासा हो, उसमें भी वो बहुत ज़्यादा काम की भासा होती है इसके लावा देखते हैं कि जब सिल्फ विदान की बात करते हैं हम इन दू मुख्य मर्यादाओं की सामने रखते हैं कि इसमें सिल्फ विदान के लिए कोई अभ्यास या पोसल परीलिक्षित नहीं हो सकता है क्योंकि सिल्फ का विदान हमें यह चिखाता है कि सामाजिक समरस्ता की विवस्ता के कारण आप अद्बूत ही रूत में ही उसमें प्रचलित रूत से सिल्फ विधान को समझ सकते हैं चुकि लोग साहिती में कोई ऐसा व्यापाद होनी की संभावना नहीं होती है जिसके अंदर अपन ये समझें कि इस लोग साहिती के माध्यन से लोग का फाइदा रहे है चुकि इसके सिल्फ विधान की बात ताफिक दिश्टी से देखते हैं तो सिल्फ विधान का अर्थ अभी व्यक्ति को ही जोड़ना होता है अभी व्यक्ति को ही प्रस्तूत करना होता है ये लोग साहिती है लोग साहिती है जन्मानस की उपज है इसमें लोग का मानस और लोग जीन और लोग का भाव का बाव की बासा वेग्यनिक विवस्पा का अधियन है लोग साहितिय के लिए विद्वानों ने लोग वारता, लोकायन और लोग धन जैसे सब्दों का भी प्रयोग किया है इसके अलावा हम देखते हैं कि लोग साहितिय जो है साहितिय और लोग साहितिय का सबसे बड़ा अंतर यही है कि साहितिय अलंकार, रस, छंड का पालम करता है अधि बहुत जड़ा ने सुत्रगार डारविंस सर्फ्रेजर थे अपन दुनिया के रेसों की माध्यिन से लेकिन वहां पर भी अलग अलग जगे पर लोग साहितिय की रचना है हुई है चाहिए इंग्लेंड के अंदर देख लो, चाहिए लेटिन कंट्रीज के अंदर देख लो, भारत के अंदर देख लो और इस पिसमें गुजरात और राजस्तान के अंदर लोग साहितिय का और हर एक स्टेट को हर शित्र का एक लोग साहितिय का हुई है इंग्लेंड के अंदर आप देखेगा तो लोग साहिती समाज की 1871 के अंदर स्थापना होती और सर डार्विन फ्रेजर जो थे वो इन लोग कथाओं को संग्रह करते हैं और उसके बाद वो अलग-अलग जगह पर लोग कथाओं का स्कुति करते हैं ऐसा ही एक एक अग्जम्पल मैं आपको बताता हूँ कि लोग साहिती के अंदर जो है वो किस तरीके से आप देखोगे तो खुद्रत के रूप में जगवर्ण किया जाता है तो मैं आपको पिंगल सी भाई पाता भाई नरेला जो भाव नगर के राज कोई थे उनका लिखाग किसे उन्होंने बारा महीनों के अंदर इंगल सी भाई पाता भाई नरेला जो है उन्होंने बारा ही महीनों का वरणन किया गया है उसमें अभी जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आपको असाड महीने के बारे में बताता हूँ कि असाड महीने के अंदर इंगल सी भाई पाता जैश्य वेड़ा करेंगे दिधार जो और मिल करेंगे भिर्दन fala कुमार ऑफ जोप्ताइब्र गृस्ती कुछिए इसी तरीकके से लृफ से वर्थ रृफ नड़ जेञे さらो गभर्द रब शे तरो और से तो ऐसे अलग अलग दिश्टिकोरों के मार्जम से अलग अलग तरीके से लोग साहिती की रसना की गई है अलग अलग तरीके से लोग पुपानी को लिखा गया है लोग साहिती की इतिहासिक जो दिश्टिकोरों है उनके बारे मैं बताता हूँ कि लोग साहिती का जो पहला दिश्टिकोरों इतिहासिक दिश्टिकोरों है उसमें बताया जाता है कि लोग साहितिय के इतिहासिक अध्यान की परकिलिया में इतिहासिक समाजों एमम विभीन जल्जातियों के विविद परहलों का अध्यान किया जाता है इतिहास का पुरातत्वों प्रणाली के आधर पर लोग साहितिय का अध्यान करते है लोग साहितिया और इतिहास का सम्मन बहुत लिकट और धनिश्ट है लोग साहितिया में एक युगी के लोग की तस्विर होती है जबकि इतिहास ने व्यक्तियों, विशिष्ट ग्यक्नाओं, सामाजिक और सांस्किप्टिक सम्मन वित करके बताया जाता है एकतों में एक लोग का चित्र होता है, कथा परक लोग कीतों और लोग काथाओं में जन्पब की महत्पूर भूमी का होती है साथ ही इतिहास में जिनका उलेक नहीं, इतिहास जो होता है, जो हमें सा विजिताओं का लिखा जाता है और जो सामन्य जन्मानस होते हैं उनको इतिहास से अलग रखा गया है इसका लोक वानी के अंदर टोक साहिक्थि के अंदर उन लोगों के इतिहास के बारे में जुतले जानकारी मिलती है तो इसके अलावा इसका सबसे महपून ये है कि लोग संस्कृति और सामाजिक इसकिति की वास्टित का पता लगा ना हो तो लोग शाहितिये वो पक्षपाख विहिं होने के कारण अनुसिलन का दृष्टिकॉर्ण में रखा जाता है इसलिए किसी भी यूग का लोग सहीति उस यूग के सामाजिक इसका मौकिक तस्तावेज होता है उदार्ण के लिए मैं आपको बताता हूँ कि प्राचिन समाज में किस तरीकी की एक सामाजिक व्यवस्ता थी मेती नियम रेती रिवाज यहां परखाए थी उनके लिए एतिहासिक अध्यन की प्रक्रिया को ही समझना न पढ़े अपना न पढ़े तो हम समझते हैं कि हिमाचल परदेश का एक कांगडा जिला है जहां जौला माता जी का मंदिर है इन सबका चितरन वहां के लोग साहिते में स्कूष्ट लेखा जाता है अतक कांगडा से समंदित समस्ते लोग परदेश का अगर अध्यन करना पड़े तो वहां के जो चितरकला है वहां के पैंटिंग स्टाइल जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वून एक सोट की रूप में होती है जिसके माध्यम से अपन कांगडा की जो पेंटिंग है वो कांगडा सेली के नाम से ज़ज़ाहिर है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वून घूमी का प्रदान करती है दूसरा अगर इसका अपन विश्टिकोन देते तो ये एक मनोवग्यानिक विश्टिकोन है लोग साहिती का जो मनोवग्यानिक विश्टिकोन है जिसके अंदर गत मानव के व्यवार और मानसिक प्रक्रिया होता गया लिए मनो विश्लिसनवाद के जनमदाता फ्रायड थे और फ्रायड ने ये लिखा है कि चेतन और अवचेतन दो मानसित अवस्वाइब बताईए और मानसित अवस्वाइब के अंदर अलग-अलग तरीके की अपनी धारनाई बनते हैं लोग मानस का मनो विख्यानी क्रिश्ची कौन जो होता है वो उन भावनाओं को स्विकर करता है और उनके द्वारा उनको सुकून के प्राप्ति होती है अपन किसी भी आराध्य को माने किसी भी देवगार के सामने जाए किसी भगवान के सामने जाए एवन अगर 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 संतुष्टी आत्मे संतुष्ट के लिए अपन जब सोचते हैं, तब हम ये देखते हैं कि हमारे जो भाओं से, हमारे व्यवार से, हमारे विचारों से, हमारे विचार भारा से, अगर किसी का अच्छा हो रहा है, तो हमें पुरन संतुष्टी मूद, अगर हमारे से कुछ खरा अबदारी उनके पास होती है, फिर भी जब उन सब को एक पन के लिए चब छोड़ के खुद का जब मुल्यांक अनकरनी लगता है, तब उसके अंदर उस लोग भावना का, उसकी मन चेतना का विकास होता है, और वहां पर पता चलता है कि मनुशी क्या चाहता है, किस तरीके के भावों को समझता है, एक सिंपनी लोग भासा, लोग से लिए के अंदर मैं आपको बताता हूँ, कि राजिस्तान के अंदर एक कभी वे थे, अबरदान जी, उन्होंने एक, अपने जब घर में बेखे थे, तो एक कभूतर, कपोर, जो उड़के उनके रूम में आता है, और कभूतर आता है, तो कभूतर का प्राचिन समय का अपना एक मेसेंजर था, अपने प्राचिन समय में संदेश ले जाने के लिए कभूतर जो है, वो काम में आते हैं, जब कभूतर को देखते हैं, तो उनके मन में विचार आता है, कि ये पताने किस कोने से उड़के आया है, और इसके पास क्या समाचा रहेंगे, तो एक पक्षी और एक मनुश्य के बीच में वारता लागे, और पक्षी से वो कुछ सवाल करते हैं कभूतर से, क्योंकि कभूतर जो है, वो संदेश वहाग का, मेसेंजर का काम करता है, तो कभूतर से पूछते हैं, कि नेग पंचीतू कड़ जुगरो नारद, भाग भर्योतू भाई, देश हिंदमा काई बीच को, बतला देखो बगाई, धेका का करा हताई, हाँ कोई चोकी गप सब चोल, हाँ हाँ बोल कभूतर बोल, खोटा रापड़दा कोई, वो कभूतर से सवाल करते हैं, कि तू कर्यूब का नारद है, तूने इस देश के अंदर सब कुछ देखा है, तू मंदीर पे भी बेखता है, तू मर्षिद पे भी बेखता है, तू धनवान की महिन पे भी बेखता है, गरीब की जोपड़ी पे भी बेखता है, लेगिस्तान में भी है, जं जा रहे हैं कभूतर वापिस जवाब देता है और ये एक आज गल के समय में जो भष्टाचार जो लांच जो हो रहा है उसके उपर कमेंट किया गया है तो कभूतर कहता है कि मैं तो रमता जोगी महलों से जोपडियां लग जाओं उच नीचरो भेदन आना गुट्रू गुट क्लिए तो बॉट आतों कि're dana गधरश जगाउं तो फ्रेशित नीचरों फेद मोतां अरों महलें वोने के हिर्श में वो क्या करते हैं वो कहते हैं कि परजा को परबाद करके अपना स्वार्थ सिद्ध कर रहे हैं तो पक्षी और कवी के बीच में जो वारता हो रही है इसके बाद बताएगा वो फिर बताते हैं कि पुलीस तो परजारी रक्षत क्यों भक्षत कहलावे लूट कसोत करे लोगासू कोतवाल जी घूस कतल चूरी मो बढ़ती जावे मुंसी जी धूम मचावे परजा मो लीठी पोल हाँ हाँ मोल कबूतर बोल खोतर राप पड़दाते हैं तो ये सब लोग साहिती की बाते हैं ल लोग साहिती के अंदर जब चंडों का परियोग होता है जो इस्थानी भासा के अंदर उस शेत्र के अंदर सीखा जाता है उस शेत्र की बासा के अंदर बताया जाता है तो वो भी कितना उत्कृष्ट उस्रेली का कावे होता है कितना उस तरीके से उस चंडों के माध्यम से इसके बारें बताय गया है। इसके बहुत सारी रचना हैं जिसके अंदर अपन इस चीज़ को समझ सकते हैं कि लोग साहिती के अंदर जिस एरिये के अंदर जो वो चाहता लोग साहिती है वो सबसे ज़्यादा मैठोन है। और लास्ट के अंदर मैं आपको एक छोटी से चंद के साथ मेरी बात को मैं पूरी करूँगा। ये चंद जो लिखा गया है और इस चंद के अंदर तो आप देखोगे कि आज की जो धरम के आधार पर जगड़े होते हैं और उस धरम के अधार पर चारूई धरमों के बारे में उन्होंने रचना करके बताया है कि हिंदू क्या है, मुस्मिन क्या है, क्रिशिन क्या है, इनके बारे में इसमें हिंदू के बारे में उन्होंने लिखा है दूसरा उन्होंने ये तो हिंदू के बारे में लिखाए, जैनों के बारे में देखे, कि अरिहन्त हिद अनन्त जैनमत उचुरत नूरत सूरत करह सुमत निरने उपजत अंतह करन अहींसा उत्कुत भगवत अरिहन्त भगत वने तृष्वनाचित तृपत तरत ब्रह्मत श्या प्रिशनीटी के बारे में भी लिखते है, कि ओमनी पेटेंट रटन इसाई, माई लॉर्ड आल्माइटी, डॉमिनेंट, प्रॉजट, सेंट इस ओमनी, इंन्टरनल गोड इंटरनटी, साथ ही साथ इसलाम धर्म के बारे में बताते हैं लोगसाएट के सामाजी इसामरस्ता का परिए मारे दियास को जगाने का परिए हमारे सनसकृति को जगाने का परिए और जिस देश की सनसक्र्टी उसका अपीद उसका गौरव उसका भान नहीं होता है तो जब Lord Premier legale अपनी policy चला रहे तो उन्हों ने मीखा था कि अगर भारत को स़धीयों के लिए गुलाम बनाना है तो युथ्भों से अपन गुलाम नहीं बना सकते हैं लेकिन उसके अपित को उसकी संसकृति को उसके साहित्यों को अगर नास कर दे तो आने वाली कई प्रेडिया हमारी हमें साहरे साहरे के लिए गुला हो जाए है तो अपने लोग साहिके संस्क्रति पर गरव होना चाहिए इसका महत्मा अपने जीवन बहुत जादा है और इसको हमें आगे से आगे प्रकास मिलाना चाहिए ताकि आज कल्फी को ठीक वादे यूब के अंदर मनुश्य को सामती मनुश्य को सुकून मिल सके इन बातों से और ये जो मेरा आज का ठीक है मुझे जो इन मोका दिया रिस्पेटड वागला शाब रिस्पेटड पतिल साब और रेस्पेक्टेड मेडम उंधिंग कर रहे है और जो साथ में मेरे विल्बान स्कोलर इश्वरदान मौंदान और मेरे फ्रेंड प्रतापशी इंगाजबूर आप सभी का आभार सुक्रिया जितने भी सुना जिन्होंने भी सुना उन सभी का बहुत बहुत ज्यादा क्या एचा सब्सक्राइब भार आदेवाद मौंदान गाहिझा आट्व और बहुतान गणियुक्तों पिस्टे जिए निए अंदर हासकरी ने अल्ड़ा बहुतारी आपन्दान अग्टिक्टा आप जिस्टें गाल्ज़ा पैम जोग वेँख़ान खिए पी ने सब्सक्तें टेव रोहा द्वारा थंद द्वारा आपनी समक्षा रजुक्षा रजुक्षा यह खी ऐना विसे पर वाद करें यह थी मालिशी बबस्ता निवाद करीं बुद्धी निवाद करीं आवि, जुदी जुदी प्रकार्नी अनि अधि अजए छे, वस्तु ओझे, आपिसमाम स्रक्राइब गड़ा बड़ा हरो आप्या, मनुष्या और वक्रम्पाइ बार्ता लागे धिसरी बार्ता लागें। कि शरक मह्राविवार्थ साथे साथे धर्म विश्टेरिवाना बात करी के जुदी जुदी प्रकार ना धर्म विश्टनाची जूंद चे दोहां उचे इना भी से आपने माहिक वर्याद तो पुलेज परिफी आपनों आभार वेटारब तूँँ अवे कारियकरम ना अंकत तरफ को जदा हो अमारी कारिय पीजिना इप्यास वेवागनां दॉक्तर मीना अधिरवाला ङे विलंडी परिफ केजे ओष्पी आभार वेटावाला नमस्कार स्री अने स्रीमती पीके कोटावाला आश कोलेज पार्टन और भारतिय संस्कृती और इतियाज संसृतर केंडिके स्युक्त उप्रम में आयोजीत भारत की संस्कृतिक प्रमपराओ यूगों से विशय पर आयोजीत दो दिन के ओनलाइन नेशनल कंटेंस में उपस्तित सभी मह मानुबह पार्टेशिपेंट का तहा दिल से आभार व्यक्त करती हूं सबसे पहले मैं इन्वर्स का आभार व्यक्त करती हूं जिनों ने हमें इस वेबिनार करने की हमको प्रेणा दी कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्तर पंचोली शरका तहा दिल से सुक्रिया गुजार करत हमको आशिर्वार्त पदान किया है हमारे यश्मेन प्रिंसिपल डॉक्तर ललिद भई पटेल सरका तह दिल से सुक्र गुजार करती हूं जिनोंने यह सेमिनार करने की अनुमति दी और सभी वक्ताओं का बहुती सुन्दर परिचे दिया उसके लिए में उनको खुब-खुब करती हूं इस कारिक्रम के प्रथम बक्ता डॉक्टर अरुन भाई वागेला सरका ददे से अभार व्यक्त करती हूं जिनोंने कल्चरल ट्रेडिशन और गुजरात गुजरात में आदिवासियों की सांस्कृतिक परमपराओं के बारे में बताया और आदिवासियों के तुल्ला में स्ट्रियों की संख्या जादा थी इस्ट्रियों में टेम वीवा इच्छा वीवा और विध्वापुनर वीवा करने की व्यवस्ता थी उसकी लिए उनको खुब-खुब धन्यवाद फिर प्रोपेसर इस्वरदान सर्च जो आसिस्टें प्रोपेसर जो दिल्ली इ corpo से में कारिर है उनका रदे से अबार ब्धक्र प्रेक्ट ताप प्रीयों आपने इंडियें रॉप आठ इन श्पेसल क्क्रेट उप हाड़ो टी रिजन औप आजस्तान के बारे में बताया रोब आठ सब्सक्राइब में शरू हुई थी बुन्दी में सबसे ज़्यादा रॉक आर्ट अथा रॉक पैंटिंग देखने को मिलती है यह पैंटिंग के आधार पर मानव के विकाश का अनुमान लगाया जा सकता है और यह पैंटिंग नेचरल पैंटिंग के बारे में अपने बताया ह उसके लिए आपका तहर दिल से सुक्रिया फिर प्रोपेसर शीश करंचारंग का जो जो गवर्मेंट को और वाव से रदे से आभार वेक्ट करते जिनों ने बाती साहिते की परंपरा मा लोग शाहिते का योगदान और लोग साहिते से ही उस राज्य की संस्रूतिक और इति जिनों ने इसे विदार का आयोजिन किया संगीता बेन का जिनोंने इस कारी मुगर्म का सुंदर संचारंग किया उसके लिए उमें तरह दिल से आभार वेक्ट करती हूं और सभी पार्टिसिपेंट का भी आभार वेक्ट करती हूं उन्होंने प्रजेंट रहे कर इस कारी करम को सफल बनाया धन्यवाद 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 तल अपन फिर से मिलेंगे सी यू अगन ठेंक यू